स्टूडेंट्स, आज के पेपर में जो क्वेश्चन आए हैं प्लांट फिजियोलॉजी के और बायोमोलिक्यूल के, उनको मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा पेपर के अंदर। क्वेश्चन नंबर 101 जो था वो हमसे पूछा गया था कि जो एंजाइम्स हैं, कौन है एंजाइम्स, कौन सा एंजाइम भाई? एंजाइम है नाइट्रोजनेज। कि नाइट्रोजनेज एंजाइम क्या होता है? तो आप बताइए कि जब हम नाइट्रोजनेज एंजाइम की बात करते हैं तो नाइट्रोजनेज एंजाइम में दो प्रोटीन हम याद करते हैं। एक तो हम पढ़ते हैं एमओएफई प्रोटीन स्ट्रक्चरली और एक पढ़ते हैं हम एफईएस, और ये दोनों मिलकर कौन सा एंजाइम बनाते हैं? तो हम कहते हैं ये दोनों मिलकर बनाते हैं नाइट्रोजनेज एंजाइम। अब इनमें से अगर ऑप्शन में देखो, या तो एफईएस ऑप्शन में होना चाहिए या एमओएफई ऑप्शन में होना चाहिए। तो फर्स्ट ऑप्शन में है एमओएफई प्रोटीन, सेकंड ऑप्शन में है एमओएमएन, ये तो नहीं होगा, ये हो सकता है। थर्ड में है एमएनएफई, ये भी नहीं होगा। फोर्थ में कॉपर एफई, ये भी नहीं है। या तो एफईएस हो या फिर एमओएफई हो। तो आप बताइए कि यहां पर कौन सा प्रोटीन हमें फर्स्ट ऑप्शन में दिया गया है? एमओएफई प्रोटीन। इसलिए इस क्वेश्चन का जो सही आंसर जाएगा वो फर्स्ट ऑप्शन जाएगा। इसी सीक्वेंस में आगे देखें कि जल का प्रवाह मूल रोम से, ये क्वेश्चन नंबर 102 है कि जल का प्रवाह मूल रोम से वलकुट की ओर होता है और जल का विभव के आधार पर इनका सही क्रम है कि water will move from the root hairs through the cortex if water potential are. एक तो आपको याद करना है कि वाटर का जो मूवमेंट होता है वो high water potential to low water potential होता है, और एटमॉस्फेयर प्रेशर पर हम प्योर वाटर का वाटर पोटेंशियल जीरो और सॉल्यूशन का नेगेटिव काउंट करते हैं। तो यहां इस बात का ध्यान रखिए कि अगर आपको यह पूछा गया है कि मूल रोम से वलकुट तक आ रहे हो आप, मतलब ये रूट है, रूट में ये रूट हेयर है और अंदर सेंटर में ये जाइलम है, यहां ये जाइलम है और ये वाला रीजन कॉर्टेक्स है, कॉर्टेक्स है। तो वाटर का मूवमेंट रूट हेयर से कॉर्टेक्स और कॉर्टेक्स से जाइलम में होना चाहिए और high water potential to low water potential. अब आप देखो यहां रूट हेयर का दिया है जीरो, कॉर्टेक्स का दिया है जीरो और जाइलम का दिया है जीरो। तो तीनों का अगर वाटर मतलब पोटेंशियल सेम होगा तो वाटर की मूवमेंट तो होगी नहीं। तो फर्स्ट ऑप्शन तो आंसर नहीं है सही मूवमेंट के लिए। अब इन्होंने कहा रूट हेयर में हो जीरो, कॉर्टेक्स में हो माइनस वन और जाइलम में हो माइनस टू, मतलब लगातार बढ़ता जा रहा है वाटर पोटेंशियल या कम होता जा रहा है? तो हम कह रहे हैं कि लगातार वाटर पोटेंशियल कम होता जा रहा है और water will move from high water potential to low water potential. तो जीरो ज्यादा है जीरो से कम है माइनस वन, माइनस वन से कम है माइनस टू, तो वाटर जीरो से माइनस वन से माइनस टू की तरफ आता है, तो ये इसका आंसर हो सकता है। लेकिन सेकंड ऑप्शन आंसर देने के लिए हमें थर्ड और फोर्थ को एक्सक्लूड करना पड़ेगा। थर्ड में लिखा है रूट हेयर का जीरो, ठीक है, रूट का जो कॉर्टेक्स है उसका माइनस वन, ये भी ठीक है, लेकिन जाइलम का जीरो ये गलत है, क्योंकि जाइलम का अगर जीरो होगा तो फिर पानी जाइलम में जाने के बजाय जाइलम से निकल के कॉर्टेक्स में आएगा, ऐसा होता नहीं है। फोर्थ ऑप्शन में लिखा है कि रूट हेयर का जीरो बिल्कुल सही है, कॉर्टेक्स का माइनस टू ये पॉसिबल है, लेकिन जाइलम का माइनस वन पॉसिबल नहीं है कॉर्टेक्स के साथ। अगर फ्लो सही पढ़ना चाह रहे हो तो जीरो से माइनस वन से माइनस टू की ओर पानी जाएगा। इसका मतलब इस क्वेश्चन का जो सही आंसर जाएगा बच्चे वो सेकंड ऑप्शन है और बिल्कुल ठीक ऑप्शन दिया गया है। ऐसे अगर हम अगला क्वेश्चन देखें तो डायग्राम बेस्ड भी है और मैच द कॉलम भी है, दोनों को मिक्स करके बनाया गया क्वेश्चन है। इसमें एक डायग्राम है एनसीईआरटी का नाइट्रोजन साइकिल का, इसमें ए, बी, सी और डी लिखा गया है। आप डायग्राम में देखेंगे तो यहां ए जो है वो डीनाइट्रिफिकेशन है, बी जो है ये अमोनिफिकेशन है, सी जो है ये नाइट्रिफिकेशन है और डी जो है ये नाइट्रोजन का फिक्सेशन है। तो ए क्या है? डीनाइट्रिफिकेशन। तो इसमें देखो ए में अमोनीकरण पॉसिबल नहीं, नाइट्रीकरण पॉसिबल नहीं, विनाइट्रीकरण मींस डीनाइट्रिफिकेशन पॉसिबल है और फोर्थ नाइट्रिफिकेशन पॉसिबल नहीं। मतलब क्वेश्चन देखने में बहुत बड़ा लग रहा है, आंसर एक ही स्टेप में आ गया कि आपको अगर ए पता है कि वो डीनाइट्रिफिकेशन होगा तो डीनाइट्रिफिकेशन वाला ऑप्शन एक ही है, तो आंसर क्या बनेगा इसका? फर्स्ट ऑप्शन। लेकिन अपने को दूसरे भी तो मैच कर रहे हैं ना, क्वेश्चन में कुछ गड़बड़ ना हो जाए। तो बी क्या है? बी है अमोनिफिकेशन, देखो बी में अमोनिफिकेशन, अमोनीकरण। सी क्या है? नाइट्रिफिकेशन, तो देखो सी में नाइट्रिफिकेशन सही है। डी क्या है? बोलो नाइट्रोजन फिक्सेशन, तो देखो बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन, जैव नाइट्रोजन स्थिरीकरण। इंग्लिश की टेबल में पूरा नहीं लिखा हुआ, ये बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन है यहां पर, और हिंदी में लिखा हुआ है कि जैव नाइट्रोजन स्थिरीकरण, तो बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन ये डी ऑप्शन बिल्कुल ठीक है। तो इसका मतलब इस क्वेश्चन नंबर 103 का जो सही आंसर जाएगा वो थर्ड ऑप्शन जाएगा, बिल्कुल ठीक दिया गया आंसर है। इसी सीक्वेंस में आगे चलें तो कहा गया है कि गन्ना जैसे कि एक उष्णकटिबंधीय पौधा है, CO2 स्थिरीकरण की उच्च क्षमता निम्नलिखित में से किसके कारण प्रदर्शित करता है? कि tropical plant like as the sugar cane show the high efficiency of the CO2 fixation because of. आप याद रखिए कि शुगर केन जो है, एग्जाम्पल बेस्ड क्वेश्चन आया है, प्रोडक्शन अच्छा करता है क्योंकि ये प्लांट कैसा प्लांट है? सी फोर प्लांट है।
अब आप देखो भाई, कैल्विन साइकिल तो हर किसी में होता है, सी थ्री में भी और सी फोर में भी। तो ये कैल्विन साइकिल बेटर बनाएगा ये जरूरी नहीं है, क्योंकि कैल्विन साइकिल तो सी थ्री में भी होता है। और सी फोर प्लांट में सी फोर साइकिल चलता है। सी फोर साइकिल का दूसरा नाम हैट्सलेक पाथवे है। अब इसको हैट्सलेक पाथवे कहेंगे तो ये आंसर होने के चांसेस हैं कि सेकंड ऑप्शन है कि गन्ने में हैट्सलेक पाथवे होता है। साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन होना या टीसीए साइकिल होना। टीसीए साइकिल मतलब यहां कौन है? क्रेब साइकिल। तो आप बताइए क्रेब साइकिल और साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन होने से एफिशिएंसी बढ़ने का कोई रिलेशन नहीं है, क्योंकि क्रेब साइकिल तो सारे एरोबिक रेस्पिरेशन करने वाले ऑर्गेनिज्म करते हैं। इसलिए जो सही जाएगा ना आंसर बच्चे, वो हैट्सलेक पाथवे ही जाएगा, क्योंकि हैट्सलेक पाथवे सी फोर साइकिल का ही दूसरा नाम है। तो क्वेश्चन नंबर 104 का सही आंसर जो है बच्चे वो क्या है? सेकंड ऑप्शन है, तो बिल्कुल ठीक ऑप्शन है। इसी सीक्वेंस में 105 में लिखा गया है कि पादपों में श्वसनीय इलेक्ट्रॉन परिवहन तंत्र कहां स्थित होता है। मतलब माइटोकॉन्ड्रिया के ईटीएस की बात चल रही है। हम कहते हैं कि जो माइटोकॉन्ड्रिया है वो एक डबल मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर है। इसमें एक होती है इनर मेम्ब्रेन, एक है आउटर मेम्ब्रेन, एक मैट्रिक्स। मैट्रिक्स में चलता है बोलो क्रेब साइकिल और ईटीएस चलता है इनर मेम्ब्रेन पर। और यही पूछा गया है कि ईटीएस कहां होता है। सीधा आंसर आएगा third option. Information based question है कि इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन पर ईटीएस चलता है। तो क्वेश्चन नंबर 105 का सही आंसर थर्ड ऑप्शन है, बिल्कुल ठीक ऑप्शन है। इसी सीक्वेंस में 106 नंबर क्वेश्चन कि प्लांट्स की जो जनरली ग्रोथ होती है वो कैसी ग्रोथ होती है, तो आपको समझना है कि ट्रॉपिकल ग्रोथ कर्व जो होता है प्लांट्स का वो सिग्मॉइड है। टाइम के साथ हम पढ़ते हैं ग्रोथ रेट को, तो हम इसमें तीन फेज लैग, लॉग और स्टेशनरी के बेसिस पर सिग्मॉइड कर्व पढ़ते हैं। और जो प्लांट सीजनल एक्टिविटी शो करते हैं या जनरली प्लांट बॉडी के लिए जब भी हम कर्व की बात करते हैं तो हम ट्रॉपिकल ग्रोथ के लिए कर्व हमेशा सिग्मॉइड ही याद करते हैं। इंफॉर्मेशन बेस्ड क्वेश्चन है, इसका मतलब इस क्वेश्चन का भी सही आंसर जो है वो थर्ड ऑप्शन ही जाएगा। इसी सीक्वेंस में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा अपचयनकारी शर्करा है, which one of the reducing sugar. देखो रिड्यूसिंग में याद करो कि ग्लूकोज की बात चल रही है, तो ग्लूकोज में सिक्स कार्बन हैं। इन सिक्स कार्बन में से ग्लूकोज का फर्स्ट कार्बन रिड्यूसिंग कार्बन होता है, मतलब ग्लूकोज किसी से रिएक्ट करे तो वो फर्स्ट कार्बन से करता है, तो इसका मतलब ग्लूकोज एक रिड्यूसिंग शुगर है। ये इस क्वेश्चन का आंसर हो सकता है। लेकिन क्या स्टार्च है तो हम बताते हैं नहीं, सेल्यूलोज है हम बताते हैं नहीं, क्योंकि स्टार्च और सेल्यूलोज पॉलीसैकेराइड हैं और पॉलीसैकेराइड हम केमिकली इनर्ट बताते हैं। लेकिन वही सुक्रोज की बात आती है तो सुक्रोज जो है बच्चे वो कॉम्बिनेशन है ग्लूकोज और फ्रक्टोज का। One two three four five six carbon. तो इसमें फर्स्ट कार्बन और सेकंड कार्बन आपस में क्या कर लेते हैं, रिएक्ट। तो बताओ कि जब ग्लूकोज और फ्रक्टोज के दोनों कार्बन जो रिड्यूसिंग है अगर वो आपस में रिएक्ट कर लेंगे तो सुक्रोज जो है वो भी नॉन रिड्यूसिंग हो जाएगा। लेकिन क्वेश्चन में रिड्यूसिंग पूछा गया है तो हमारा आंसर जाएगा ग्लूकोज, क्योंकि इसका फर्स्ट कार्बन फ्री है और उससे वो दूसरे केमिकल के साथ रिएक्ट कर सकता है। मतलब ग्लूकोज यहां जो है वो रिड्यूसिंग शुगर है। इस क्वेश्चन का फर्स्ट आंसर जाएगा। इसी सीक्वेंस में 136 नंबर क्वेश्चन है, एक स्टेटमेंट बेस्ड है बच्चे, कथन और कारण का, कि टू फोर डी व्यापक रूप से एक बीजपत्री पौधों का नाश कर देता है, खरपतवार का नाश कर देता है। Two four D widely use to kill the monocotyledonous weeds, गलत बात है। आप बताइए टू फोर डी जो है ये एक ऑक्सिन है और ये क्या करता है, kill the dicot weed, monocot को नहीं मारता। इसका मतलब असर्शन तो रॉन्ग है। फिर रीजन में लिखा है कि यह परिपक्व द्विबीजपत्री पौधों को प्रभावित नहीं करता, यह बिल्कुल गलत बात है। ये डाइकोटिलेडोनस प्लांट्स को तो अफेक्ट करता है, करता है, डाइकोट को तो मारता है। और यहां लिखा गया नोट अफेक्ट। अगर ये होता कि it not affect the mature monocotyledonous plants तो ये बात ठीक हो जाती। इसका मतलब रीजन भी यहां गलत है। तो रीजन और असर्शन दोनों ही गलत स्टेटमेंट हैं। और ऐसा ऑप्शन कौन सा है, फोर्थ ऑप्शन, कि assertion and reason both are wrong. तो इसका मतलब इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या जाएगा, फोर्थ ऑप्शन। ये भी एक सही बात है। इसी सीक्वेंस में क्वेश्चन नंबर 137 में पूछा गया है कि जिब्रेलिन के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है। Which one of the following statement is incorrect for the gibberellin. ये आपको मिलेगा बच्चे एनसीईआरटी के अंदर जिब्रेलिन के फिजियोलॉजिकल इफेक्ट्स में। वहां याद करिए कि अंगूरों के वृंतों की लंबाई वृद्धि करने में उपयुक्त होता है, कि they are used in increase of the length of the grape stalk. बिल्कुल एग्जैक्ट एनसीईआरटी की लाइन है ये, बिल्कुल सही बात है।
दूसरा है कि पेय उद्योगों में जीए थ्री का माल्टन की प्रक्रिया को तीव्रता के लिए उपयोग किया जाता है कि speed up the malting process. Exact gibberellin में यह बात भी एनसीईआरटी में लिखी गई है, बिल्कुल ठीक है। और हमसे पूछा गया है इनकरेक्ट जिब्रेलिन के लिए, ध्यान दीजिएगा। फिर थर्ड में लिखा है कि नई पत्तियों के हरित लवक पार्श्वीय प्ररोह वृद्धि और अपस्थानिक प्ररोह वृद्धि में सहायता करते हैं। It helps to produce the new leaves, chloroplast in leaves, lateral shoot growth and adventitious shoot formation. ये जो लाइन है बच्चे, ये है तो एनसीईआरटी की ही, लेकिन आप बताइए कि ये लाइन साइटोकाइनिन के फंक्शंस को रिप्रेजेंट करती है। ये लाइन साइटोकाइनिन के फंक्शंस को रिप्रेजेंट करती है। इसका मतलब ये जो थर्ड ऑप्शन है ना, ये जिब्रेलिन का नहीं साइटोकाइनिन का है। इसका मतलब इस क्वेश्चन का आंसर थर्ड ऑप्शन हो सकता है, लेकिन थर्ड ऑप्शन को आंसर देने के लिए हमें फोर्थ को भी एक्सक्लूड करना पड़ेगा। फोर्थ में लिखा गया कि जिब्रेलिन चुकंदर, बंद गोभी तथा रोजेट स्वभाव के जो पौधे होते हैं उनमें बोल्टिंग करवाता है। बिल्कुल, ये रोजेट हैबिटेट प्लांट्स के अंदर प्रमोट करता है बोल्टिंग को। ये बात भी एनसीईआरटी में जिब्रेलिन में ही लिखी हुई है, इसका मतलब ये भी ठीक है। तो जिब्रेलिन के लिए इनमें से जो इनकरेक्ट स्टेटमेंट है वो थर्ड वाली स्टेटमेंट है, इसलिए इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है बच्चे वो थर्ड ऑप्शन होगा। 138 नंबर क्वेश्चन हमें दिया गया है एक table, biomolecule chapter, chapter number 9 से ये टेबल ली गई है। इसमें कहा गया है फर्स्ट कॉलम के अंदर एल्केलॉइड्स, और अगर हम एल्केलॉइड्स की बात करते हैं तो हम कहते हैं एल्केलॉइड्स हमें याद करने हैं मॉर्फिन और कोडीन। इसका मतलब ए से मैच कौन कर रहा है? सेकंड। ए से सेकंड कहां मैच हो रहा है? फर्स्ट ऑप्शन में और थर्ड ऑप्शन में। इसका मतलब सेकंड और फोर्थ तो आंसर है ही नहीं। फिर सेकंड में बोला गया आवश्यक तेल, एसेंशियल ऑयल्स। अब essential oil lemon grass oil में लिखा गया, देखो आप यहां ऑयल यहां ऑयल, ये मैच हो गया। ए के साथ बी के साथ थर्ड, तो बी के साथ थर्ड भी दोनों में मैच हो रहा है, फर्स्ट और फोर्थ में, फर्स्ट और थर्ड में, सही है। अब तीसरे नंबर पे लिखे गए हैं टॉक्सिन्स। टॉक्सिन्स की जब हम बात करते हैं तो हम कहते हैं कि टॉक्सिन्स एब्रिन और रिक्सिन होता है। तो सी के साथ फोर्थ मैच हो रहा है फर्स्ट ऑप्शन में, लेकिन थर्ड ऑप्शन में सी के साथ फर्स्ट है। यहां पर सी ऑप्शन पर जाकर थर्ड ऑप्शन भी क्या हो गया, एक्सक्लूड हो गया। इसका मतलब आंसर तो क्या बन गया, फर्स्ट ऑप्शन।
और फोर्थ ऑप्शन में लिखा गया औषधियां, ड्रग्स, तो हम बताएंगे यहां हमें याद करना है विनब्लास्टिन और कुकरकुमिन को। तो कुकरकुमिन और विनब्लास्टिन जो है बच्चे वो ड्रग्स में आते हैं। इसका मतलब ए के साथ सेकंड, बी के साथ थर्ड, सी के साथ फोर्थ और डी के साथ फर्स्ट। ऐसा ऑप्शन कौन सा है? फर्स्ट ऑप्शन है। तो ये प्लांट फिजियोलॉजी और बायोमोलिक्यूल्स के क्वेश्चन को हमने डिस्कस किया है।
हेलो बच्चों, आइए नेक्स्ट एग्जाम के जो डिस्कशन है हम उसको स्टार्ट करते हैं। अब आज देखिए आप लोगों को क्या पढ़ना है। ये हम लोग अभी देख रहे हैं जो क्वेश्चन है वो प्लांट एम्ब्रियोलॉजी का है। Long filamentous thread protruding at the end of a young cob of maize are. यार याद करो जो कॉब होता है ना मेज का, वो फीमेल फ्लावर का एक इन्फ्लोरेसेंस होता है जिसे आप स्पेडिक्स कहते हो। अब उस स्पेडिक्स में जो सिल्क लाइक स्ट्रक्चर होती है वो बेसिकली स्टाइल होती है। Longest style of the plant kingdom कौन होता है बेटा? मेज का ही होता है। और वो स्टाइल वो उसे सिल्क लाइक अपीयरेंस देती है और वो फीमेल इन्फ्लोरेसेंस का एक पार्ट है। तो what is the right answer of this question my dear? The right answer of this question is actually देखा जाए तो वो है थर्ड वन। ठीक है, now what is the next question? अगर मैं बात करूं नेक्स्ट क्वेश्चन की तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, एक मिनट रुक जाइए, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि यूनिसेक्सुअलिटी ऑफ फ्लावर प्रिवेंट्स। याद रखिए यूनिसेक्सुअलिटी ऑफ जो फ्लावर होता है वो ऑटोगैमी को, सेल्फ पॉलिनेशन को प्रिवेंट करता है। कितनी अच्छी बात एनसीईआरटी में लिखी हुई है कि जितने भी कॉन्ट्रिवेंसेस या adaptation for the cross pollination क्या क्या हो सकता है, उसमें सबसे बेहतरीन होता है यूनिसेक्सुअल होना। अगर फ्लावर यूनिसेक्सुअल है my dear, तो एक बात याद रखिएगा, वो ऑटोगैमी में पार्टिसिपेट नहीं करेगा, वो जीनोगैमी में पार्टिसिपेट करेगा। इसका मतलब कि यूनिसेक्सुअलिटी होती है वो बेसिकली सेल्फ पॉलिनेशन को रोक करके और क्रॉस पॉलिनेशन को फेवर करती है। So the unisexuality of the flower prevents geitonogamy. अरे निटनोगैमी नहीं पता आपको, एक ही प्लांट के ऊपर दो फ्लावर के बीच में pollination, genetically self pollination, ecologically cross pollination. Is it clear now? See, autogamy का मतलब self pollination and geitonogamy, autogamy but not geitonogamy. अरे यार एक बात बताओ, सबसे अच्छा तो आंसर आपका थर्ड चला जाएगा। क्यों नहीं निटनोगैमी? अरे जेनेटिकली निटनोगैमी है तो सेल्फ पॉलिनेशन भाई, निटनोगैमी जेनेटिकली क्या है? सेल्फ पॉलिनेशन तो है। तो इसलिए what is the right answer of this question, वो है थर्ड वन। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये पूछा जा सकता है आपके एग्जाम्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है भाई? नेक्स्ट क्वेश्चन है what type of placentation is seen in sweet pea? My dear, sweet pea एक फेबेसी का मेंबर है और आपको पता है ना फेबेसी में कौन सा प्लेसेंटेशन होता है, तो मार्जिनल प्लेसेंटेशन होता है। मार्जिन के ऊपर प्लेसेंटा राइज होता है उसे मार्जिनल प्लेसेंटेशन कहते हैं। मोनोकार्पलरी ओवरी होती है, यूनिलॉकुलर कंडीशन होती है। तो इसलिए याद रखिए जो मार्जिनल प्लेसेंटेशन है वो बेसिक कैरेक्टर है किसका, स्वीट पी या पी का या पूरी फेबेसी फैमिली का। बेसिकली अगर आप देखेंगे तो एनसीईआरटी में ऐसे डायग्राम दिया है ना बेटा, और यहाँ पे आप देखेंगे ये प्लेसेंटा है और यहाँ पे ये सीड्स एराइज है। कभी आपने जिंदगी में मटर खोला है तो मटर में यहीं पर सीड होते हैं भाई, इसी को कहते हैं मार्जिनल प्लेसेंटेशन। पेराइटल कहाँ होता है? पेराइटल होता है किसमें? तो जो इसमें दिखा उसी को बात कर लेते हैं। बेसल होता है, बेसल प्लेसेंटेशन होता है फैमिली पोएसी में, या हो सकता है मैरीगोल्ड में। एक्साइल प्लेसेंटेशन सोलेनेसी और लिलिएसी का बेहतरीन कैरेक्टर है, और फ्री सेंट्रल प्राइम रोज और डायंथस का कैरेक्टर है। ये एनसीईआरटी की बातें हैं। Thank you very much. Next question देख लेते हैं एक और। रैपलम, अरे वाह क्या मस्त क्वेश्चन है, ये एनसीईआरटी की लाइन है। Rhapalum is present in the ovary of flower of, अरे यार रैपलम पता है ना, पेराइटल प्लेसेंटेशन जब होता है तो प्लेसेंटा पेरिफेरी पे राइज होता है, और पेरिफेरी पे प्लेसेंटा जब राइज होता है तो इनिशियली मोनोलॉक्युलर ओवरी होती है और उसमें एक फॉल्स सेप्टम आके उससे बाइलॉक्युलर कंडीशन में कन्वर्ट कर देता है। इसका मतलब that false septum is nothing but rhapalum, और rhapalum is a character of parietal placentation, और बेहतरीन कैरेक्टर है फैमिली क्रूसीफेरी का। अरे वही मस्टर्ड वाली तिलहन फैमिली, मस्टर्ड में, रेडिश में, कैरेट में, टर्निप में, ऐसी फैमिली में पाया जाता है। तो what is the right answer for rhapalum? Rhapalum होता है मस्टर्ड के अंदर, बहुत ही बेहतरीन कैरेक्टर है ये रैपलम। मस्टर्ड को कैरेक्टराइज करता है। मस्टर्ड में एक और चीज कैरेक्टराइज करती है, उसका नाम है टेट्राडायडमस कंडीशन, फोर प्लस सिक्स स्टेमन का अरेंजमेंट। इसके अलावा अगर मैं बात करूं आप लोगों से तो जो नेक्स्ट प्रश्न है वो है कौन सा वाला भाई? द <clears throat> कह रहा है यूनिलॉक्युलर ओवरी विथ, अबे यार सिंगल ओव्यूल की बात बड़ी मजेदार होती है भाई। कहां गया यार ये, कहां क्वेश्चन गया? हाँ, सिंगल ओव्यूल की बात बहुत मस्त होती है। सिंगल ओव्यूल याद रखिए, अगर छोटा सा प्लेसेंटा है, मान लेते हैं कि ये अगर आप सपोज करो ये एक ओवरी है और अगर इस ओवरी के बिल्कुल बेस में एक सिंपल सा छोटा सा प्लेसेंटा राइज होता है और एक ही ओव्यूल इसमें होता है, इसे कहते हैं बेसल प्लेसेंटेशन। तो क्वेश्चन क्या है? लॉक्यूल भी एक है, ओव्यूल भी एक है और प्लेसेंटा बिल्कुल बेस में है, तो इसको कहते हैं बेसल प्लेसेंटेशन। शानदार कैरेक्टर है बेसल प्लेसेंटेशन किसका? The unilocular ovary with a single ovule and placentation is called basal placentation. और बेसल प्लेसेंटेशन आपको बहुत अच्छे से पता है वीट में होता है, और भी अगर आपको पूछा जाए तो आप उसको मैरीगोल्ड और सनफ्लावर की बात कर सकते हैं। तो what is the right answer of this question number one one six and that is the basal placentation. एक और क्वेश्चन की चर्चा कर लेते हैं, बहुत लंबा चौड़ा लिखा हुआ है यार। Passage cells are thin walled cells found in, अरे यार एक बात आपको याद नहीं है, याद करिए क्लासेस में पढ़ाया जाता है कि ये अगर हम मान लेते हैं सपोज ये एंडोडर्मिस है, ये पेरिसाइकल है, और ये मान लेते हैं जाइलम है, ये जाइलम है, ये जाइलम है, ये जाइलम है, ये फ्लोएम है, ये फ्लोएम है, ये फ्लोएम है, ये फ्लोएम है।
सी, ये है एंडोडर्मिस, एंड एंडोडर्मिस की सेल्स में आपको पता है ना अच्छे से कैस्पेरियन स्ट्रिप्स पाई जाती है। और कैस्पेरियन स्ट्रिप की कहानी यह है मेरे बच्चों, मैं आपको एक बात बता दूं, कैस्पेरियन स्ट्रिप कभी भी जाइलम रीजन के एंडोडर्मिस में नहीं पाई जाती है। भाई सुन लो, हेलो पीएमटी वालों, neet वालों सुन लो, कभी भी कैस्पेरियन स्ट्रिप जाइलम रीजन में नहीं पाई जाती है। कहां पाई जाती है? तो देखो ये जो फ्लोएम रीजन की जो एंडोडर्मिस है ना, उस, अरे भाई क्या परेशान हो रहा है, नाराज हो गया, यहां पाई जाती है, यहां पाई जाती है, यहां पाई जाती है, यहां पाई जाती है। ये सेल कहलाती है पैसेज सेल। इसका मतलब पैसेज सेल में कैस्पेरियन स्ट्रिप भी नहीं होती, वो बेसिकली थिन वॉल्ड होती है, ताकि rapid flow of water maintain हो सके जाइलम के अंदर। मतलब जाइलम के जस्ट अपोजिट वाली जो पेरिसाइक सॉरी एंडोडर्मिस होती है, उसमें कैस्पेरियन स्ट्रिप प्रेजेंट नहीं होती है साहब। तो चलिए आइए क्वेश्चन को पढ़ते हैं और आंसर निकालते हैं कि are thin walled cells found in, तो central region of the style, style पे कहां हो गया पैसेज सेल भाई? एंडोडर्मिस, ये बात हम सोच सकते हैं कि एंडोडर्मिस से पाई जाती है ऑफ the root में, बिल्कुल स्टेम में तो कैस्पेरियन स्ट्रिप होती ही नहीं है यार। इसके बाद facilitate the rapid transport of water from cortex to pericycle, यार सही है, फ्लोएम में तो होगा ही नहीं, टेस्टा में होगा ही नहीं, तो एक ही आंसर, तो बहुत ही आसान क्वेश्चन निकला। इस क्वेश्चन में तो देश भर का लैंग्वेज लिखा गया और किसी लैंग्वेज का कोई मतलब नहीं है, उसमें एक ही आंसर जाएगा। And what is the right answer of this question is second one. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन एक और उठाते हैं। ये क्या लिखा है साहब? Vascular tissues are in flowering plants develop from. अरे यार ये तो देखो, ये एक डर्मेटोजन थ्योरी है। ये क्वेश्चन लोग कहते हैं कि एनसीईआरटी में नहीं है, लेकिन जब एनाटॉमी वाले चैप्टर का सेकंड पेज आप ओपन करेंगे और सेकंड पेज का आखिरी लाइन जब आप पढ़ेंगे, उसमें लिखा होता है कि जो मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज होते हैं उसमें जो कुछ टिश्यूज मेरिस्टेम बन जाते हैं और रेस्ट ऑफ द टिश्यूज बच जाते हैं, उनसे जाकर के सारे अदर परमानेंट टिश्यूज डेराइव होते हैं। तो बेटा एक बात बताइए, वेस्कुलर टिश्यूज किससे बनते हैं? पेरीब्लेम से अपने आप समझ में आ रहा है। ये क्या है? डर्मेटोजन से, डर्मेटोजन यार, डर्मिस जन बनाने वाला जो एपिडर्मिस बनाए वो डर्मेटोजन हो गया, तो डर्मेटोजन से एपिडर्मिस बन जाएगी, डर्मेटोजन से क्या बन जाएगी? एपिडर्मिस, इससे बन जाएगा ग्राउंड टिश्यू सिस्टम और इससे बन जाएगा वेस्कुलर टिश्यू सिस्टम। तो आपका क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन पूछ रहा है कि वेस्कुलर टिश्यू किससे बनते हैं, तो आंसर लेके जाइए आप, प्लीरोम के साथ जाइए। और ये फैलोजन क्या है यार? कॉर्क कैम्बियम है भाई, कॉर्क कैम्बियम, कॉर्क कैम्बियम से वेस्कुलर टिश्यू के बनने का कोई लेना देना नहीं है। चलिए एक और सवाल की बात कर लेते हैं। Reduction in vascular tissues, mechanical tissues, cuticle is a characteristics of, क्या मस्त सवाल है ये। देखिए जितने भी ऐसे प्लांट्स ग्रुप जो जीरोफिटिक कंडीशन में पाए जाते हैं उसमें एक खास बात होती है। जीरोफिटिक कंडीशन में पाए जाने वाले प्लांट्स में डेड टिश्यूज ज्यादा होते हैं, क्योंकि जितना ज्यादा लिविंग टिश्यू रखेंगे उतना पानी रखेंगे, इतना पानी रखेंगे उतना पानी के लॉस होने की संभावना है। सिंपल सी बात। अब जो पानी में है, पानी वाले प्लांट में अगर आप डेड टिश्यू रखेंगे तो कोई मतलब नहीं है, कोई सिग्निफिकेंस नहीं है। इसलिए जो भी पानी के पौधे होते हैं उसमें मैकेनिकली उनको कोई जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि पानी मैकेनिकल सपोर्ट दे देता है। जाइलम फ्लोएम की जरूरत नहीं पड़ती क्योंकि हर सेल बड़े आराम से वाटर एब्जॉर्ब कर लेती है। तो what is the right answer of this question? Reduction in vascular tissues and mechanical tissues and cuticle. अरे भाई पानी के अंदर पौधे पाए जाते हैं, क्यूटिकल की क्या जरूरत है यार, क्यूटिकल पानी को प्रिवेंट करेगा। तो क्या राइट आंसर जाएगा? हाइड्रोफाइट्स। याद रखो इसका ठीक उल्टा जीरोफाइट होगा, रिमेंबर माय वर्ड्स, इसका ठीक उल्टा जीरोफाइट्स हो जाएगा, ठीक उल्टा जीरोफाइट्स हो जाएगा बेटा, एग्जैक्टली। और ये इपीफाइट, इपीफाइट मतलब किसी पौधे के ऊपर कोई प्लांट का ग्रो करना इपीफाइट कहलाता है, उसमें मैकेनिकल टिश्यूज की बहुत कोई बहुत आवश्यकता होती नहीं है। तो what is the right answer of this question is hydrophytes. अगला सवाल कर लेते हैं। ये क्या है यार, कुछ नहीं, पढ़ो तो। कह रहा पेंटामेरस एक्टिनोमॉर्फिक है। अच्छा पेंटामेरस कितनी फैमिली है? दो ही फैमिली तो है, एक फैमिली है फेबेसी और दूसरी है, दूसरी कौन सी है? सोलेनेसी। तो अब जरा कंडीशन को पढ़ लेते हैं। कह रहा भाई साहब पेंटामेरस एक्टिनोमॉर्फिक, अच्छा फेबेसी में मोनोकार्पेलरी ओवरी होती है और सोलेनेसी में बाइकार्पेलरी ओवरी होती है। तो पकड़ा गया यहीं पे क्वेश्चन, पकड़ा गया भाई, लो पकड़ लिया हमने। ये क्या पकड़ा? बाइकार्पेलरी पकड़ लिया। अरे बहुत मस्त क्वेश्चन का आंसर चला गया सोलेनेसी। और ऊपर से क्या लिखा है, ये, ये जो बात है ना भाई साहब, ये कह ढा रही है, कौन सी? Obliquely placed swollen placenta. Obliquely placed swollen placenta is a characteristic property of family Solanaceae. टमाटर काटना ऐसे नहीं, सलाद वाला नहीं, ऐसे काटोगे तो बीच में स्वोलन प्लेसेंटा लगेगा और वो भी ऑब्लिकली प्लेस्ड होता है, वो obliquely placed swollen placenta Solanaceae का कैरेक्टर है। तो what is the right answer of this question is Solanaceae. इसमें पकड़ने के दो तरीके मैंने पकड़े, एक बाइकार्पेलरी, एक ऑब्लिकली प्लेस्ड स्वोलन प्लेसेंटा। ये कितना महत्वपूर्ण है। हाँ ये भी है, कैप्सूल है बेरी, लेकिन आपको बताऊं मैं, सोलेनेसी को पकड़ने का सबसे आसान तरीका ऑब्लिकली प्लेस्ड स्वोलन प्लेसेंटा पकड़ लीजिए। अगर ये कैरेक्टर कहीं लिखा हुआ तो सोलेनेसी के अलावा कहीं पाया नहीं जाता है। See the next question is क्या है भैया? पैलिसेड पैरेन्काइमा। अरे भैया पैलिसेड और स्पॉन्जी पैरेन्काइमा तो डाइकॉट का कैरेक्टर है, मोनोकॉट में तो होता ही नहीं है। तो चलो मिल लेते हैं आंसर क्या गया इसमें। ये यार ये डाइकॉट है, ये डाइकॉट है, सोयाबीन है, अभी तो बचा क्या? ये डाइकॉट, ये डाइकॉट, ये डाइकॉट, ये क्या है? Monocot. What is right answer? Monocot. कितना आसान क्वेश्चन है ये भाई। अब जो मेसोफिल सेल्स होती हैं वो दो पार्ट में डिवाइडेड होती है, डाइकॉट डॉर्सीवेंट्रल लीफ में, और डॉर्सीवेंट्रल लीफ डाइकॉट का कैरेक्टर है, मोनोकॉट में होती नहीं है। इसमें से आपको आंसर में से डाइकॉट निकाल के मोनोकॉट छाट लेना था, सिंपल सा आंसर है। अगला सवाल पूछा जाए अगर आप से तो बंद हो गया।
Thank you very much. Next video में फिर हम मिलेंगे, अच्छे से स्टडी करिए। All the best, thank you very much my dear.
Next question, question 109। यहां नेक्स्ट क्वेश्चन, और वो है क्वेश्चन नंबर 108, 108, जहां आपको कुछ प्लांट के नाम दिए जा रहे हैं। जैसे यहां पर हमारे पास Mangifera, Mangifera indica, Rosa indica, Solanum tuberosum, Solanum melongena, Solanum nigrum. These are biological name of some plant. How many species and genera included यहाँ पर respectively in these biological name। मतलब पहले स्पीसीज का नंबर बताना है, फिर जेनेरा का नंबर बताना है। जैसे यहाँ पर हम एक एक करके काउंट कर लेते हैं भाई कितनी स्पीसीज है और कितने जेनेरा है। तो यहाँ पर सबसे पहले अगर आप स्पीसीज देखते हो तो स्पीसीज में ये रही यहाँ पर 1 इंडिका, ये रहा 2, ये इंडिका, भले ही मैंजीफेरा के साथ भी इंडिका है, रोजा के साथ भी इंडिका है, टर्म इंडिका सेम है, लेकिन स्पीसीज अलग-अलग होगी क्योंकि दोनों का जीनस अलग-अलग है, तो स्पीसीज अलग-अलग है बेटा, ये याद रखना। क्लास में इस बारे में हमारा डिस्कशन हुआ है। यहाँ सोलेनम के साथ ट्यूब्रोसम, ये रहा 3, सोलेनम मेलोंजेना, मेलोंजेना रहा 4, सोलेनम नाइग्रम रहा 5, तो यहाँ 5 हमारे पास में स्पीसीज है। चलो जीनस कितने हैं वो भी हम काउंट कर लेते हैं बच्चों एक बार कि जीनस यहाँ पर कितने हैं। यहाँ मैंजीफेरा ये रहा 1, रोजा 2, सोलेनम 3, सोलेनम यहाँ 3, ये भी सोलेनम काउंट नहीं करूंगा क्योंकि जीनस दोबारा काउंट नहीं होगा। स्पीसीज एक ही नाम की एक से ज्यादा हो सकती है, लेकिन जीनस क्योंकि अपर कैटेगरी में आ गया तो वहां पर वो एक ही जीनस में एक से ज्यादा स्पीसीज आ सकती है। तो Solanum tuberosum, Solanum melongena, Solanum nigrum का जीनस एक ही है सोलेनम यहाँ पर। तो हमारे पास 5 स्पीसीज 3 जीनस होगा। तो हमारा आंसर यहाँ पर आप सब देख सकते हैं कि 5 स्पीसीज 3 जीनस, ये रहा फर्स्ट हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, और नेक्स्ट क्वेश्चन 109 यहाँ पर आ रहा है और जिसमें आपको लिखा गया है kingdom fungi is divided into various classes on the basis of. Fungi जगत को किसके आधार पर विभिन्न भागों में बांटा गया है? आप जानते हैं ना कि फंगस को क्लासिफाई करने की बेसिस क्या-क्या होती है भाई। पहला आता है टाइप ऑफ माइसीलियम, आप माइसीलियम को देखकर इसे क्लासिफाई करते हैं। दूसरा आता है type of spore formation. Spore formation की बेसिस पर इसको क्लासिफाई करते हैं बच्चों हम यहाँ पर, और साथ के साथ टाइप ऑफ फ्रूटिंग बॉडी, हम यहाँ पर फ्रूटिंग बॉडी को देखकर क्लासिफाई करते हैं। तो देखते हैं इसके अंदर तीनों में से कौन सा हमारा आंसर यहाँ पर जा रहा है। हम देख पाएंगे कि मोड ऑफ न्यूट्रिशन नहीं होगा, पिगमेंट नहीं होगा, एम्ब्रियो नहीं होगा, लेकिन माइसीलियम की मॉर्फोलॉजी मतलब टाइप ऑफ माइसीलियम यहाँ पर आपका आंसर होगा। तो थर्ड आपका आंसर है। यहाँ कवक जाल की आकार की, ये बिल्कुल ठीक है और यही आपका आंसर होगा। इसके आधार पर आप फंजाई को, फंजाई जगत को विभिन्न भागों में मतलब क्लासेस में हम यहाँ पर विभाजित करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 110, लाल शैवाल का संचित भोजन है, मतलब कि stored food of red algae, direct याद होना चाहिए सबको। फ्लोरिडियन स्टार्च ये मैच करता है ब्लू ग्रीन एल्गी के साइनोफाइसियन स्टार्च के साथ, याद होगा सबको। ब्लू ग्रीन एल्गी और रेड एल्गी पिगमेंट सिस्टम और स्टोर्ड फूड में मैच करती है बेटा। तो यहाँ पर फ्लोरिडियन स्टार्च आपका आंसर हो रहा है, सीधा सीधा आंसर जा रहा है। लेमिनरीन और मैनिटॉल ब्राउन एल्गी के अंदर होगा, ग्लाइकोजन एंड ऑयल फंजाई में है और काइटिन की सेल वॉल फंजाई के पास ही होती है। तो इस तरह से आपका आंसर तो सीधा सीधा फ्लोरिडियन स्टार्च यहाँ पर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों हम देखते हैं, और यहाँ कौन सा ब्रायोफाइट ईंधन तथा पैकिंग पदार्थ के रूप में उपयोग किया जाता है? Which bryophyte is used as a fuel and packing material? कौन सा ब्रायोफाइट यहाँ फ्यूल और पैकिंग मटेरियल के रूप में यूज किया जाएगा? अगर हम देखें तो सीधा सीधा आंसर आप जानते हैं स्फैग्नम। स्फैग्नम जिसको कि आप पीट मॉस के नाम से भी पुकारते हैं, तो पीट मतलब यहाँ पर फॉसिल फ्यूल बेटा, इसको आप यहाँ पर जीवाश्मीय ईंधन के रूप में यूज करते हैं, जीवाश्मीय ईंधन के रूप में इसको यूज किया जाता है स्फैग्नम को बेटा। यहाँ पर इसको पैकिंग मटेरियल, क्योंकि इसकी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी बहुत अच्छी होती है, तो लिविंग मटेरियल के ट्रांसशिपमेंट में ये यूज किया जाता है। लिविंग मटेरियल को आप अगर इसमें लपेट को और वाटर स्प्रे करके भेजेंगे तो लंबे टाइम तक मॉइस्चराइज ही जाएगा। तो ये स्फैग्नम आपका आंसर यहाँ पर होगा, क्योंकि फिनेरिया, जेलिडियम, ग्रेसिलेरिया ये तो रेड एल्गी के नाम है, ये नहीं आएंगे, हमें ब्रायोफाइटा बताना है। फिनेरिया और स्फैग्नम में स्फैग्नम ही होगा। वैसे भी आप जानते हैं कि ब्रायोफाइट्स में little economic but great ecological importance, और इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस में एक ही एग्जांपल आप पढ़ते हो और वो है स्फैग्नम। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट एक और क्वेश्चन आया 112 question, list some of plant is given below. कौन कौन से प्लांट है भाई? मार्केंशिया है, मार्केंशिया कौन से ग्रुप का प्लांट है भाई बताओ, जल्दी बताओ। ब्रायोफाइटा। टेरिस कौन से ग्रुप का प्लांट है? टेरिडोफाइटा। पाइनस जिम्नोस्पर्म।
कैस्टर एंजियोस्पर्म, बिल्कुल ठीक बात। स्फैग्नम अभी अभी पढ़ा, ब्रायोफाइटा, पॉलीट्राइकम ब्रायोफाइटा बेटा, साइकस जिम्नोस्पर्म ये यहाँ पर आ रहा है। जरा पढ़ते हैं क्या करना है हमें इनका। How many above plant both male and female gametophyte do not have an independent free living existence? यहाँ पर कितने ऐसे पादप है जिसमें नर एवं मादा युग्मकोद्भिद दोनों का स्वतंत्र मुक्त जीवी अस्तित्व संभव नहीं है। अरे बच्चों आप जानते हो ना कि ब्रायो और टेरिडोफाइटा में गैमेटोफाइट फ्री लिविंग होता है। ब्रायोफाइटा की प्लांट बॉडी तो खुद ही गैमेटोफाइट है जो फोटोसिंथेटिक है। टेरिडोफाइटा में प्रोथैलस जो कि गैमेटोफाइट है और फोटोसिंथेटिक नेचर का होता है। दोनों फ्री लिविंग है ब्रायो टेरिडोफाइटा। लेकिन जिम्नो और एंजियोस्पर्म, जिम्नो और एंजियोस्पर्म के गैमेटोफाइट फ्री लिविंग नहीं होते बेटा। यहाँ gametophyte depend on sporophyte. Gymno और एंजियोस्पर्म के गैमेटोफाइट डिपेंड ऑन स्पोरोफाइट, ये आप सब बच्चों को पता होना चाहिए, गैमेटोफाइट डिपेंड ऑन स्पोरोफाइट। तो चलो जिम्नो और एंजियो के ही हम यहाँ पर आंसर देख लेते हैं क्या क्या हमारा होना चाहिए। यहाँ जिम्नो, पाइनस, कैस्टर, एंजियो और साइकस यही हमारे पास होगा। तो तीन आ रहे हैं और ये आपका आंसर यहाँ पर हो जाएगा, जहां पर गैमेटोफाइट फ्री लिविंग नहीं है, मतलब युग्मकोद्भिद स्वतंत्र मुक्त जीवी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 139, find out the mismatch with respect to fungi. Fungi में मिसमैच को बताना है, मतलब कि सुमेलित कौन सा है वो बताना है। फाइकोमाइसिटीज एक्वेटिक हैबिटेट में बिल्कुल सही है, ये तो सही है क्योंकि हम इसको एल्गल फंजाई के नाम से भी पुकारते हैं बेटा। यहाँ पर एस्कोस्पोर एसेक्सुअल स्पोर एस्कोमाइसिटीज, अरे एस्कोस्पोर एसेक्सुअल नहीं सेक्सुअल स्पोर होते हैं बच्चों, सेक्सुअल। यहाँ पर अलैंगिक नहीं लैंगिक आएगा, तो यही मिसमैच है और ये आपका आंसर होगा। डोलिपोर सेप्टा बेसिडियोमाइसिटीज सही है, नो सेक्सुअल स्पोर ड्यूटेरोमाइसिटीज सही है क्योंकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ही नहीं होता, तो आपके लिए आंसर यहाँ पर सेकंड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन के लैंग्वेज में लिखा है कि which of the following option is related with female gametophyte of gymnosperm. Gymnosperm बोले तो अनावृत बीजियों के मादा युग्मोद्भिद से संबंधित है। क्या किसी भी गैमेटोफाइट के पास वैस्कुलर सिस्टम होता है? नहीं।
यहाँ आर्कीगोनिया मिलती है, ये तो सही बात है। इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस नहीं बच्चों, अभी अभी पिछले क्वेश्चन में मैंने आपसे कहा था कि जिम्नो और एनजीओ का गेमेटोफाइट डिपेंड ऑन स्पोरोफाइट होता है, इसलिए यहाँ पर इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस नहीं होगा। फोटोसिंथेटिक एबिलिटी नहीं है, तो यहाँ पर प्रेजेंस ऑफ आर्कीगोनिया, क्योंकि आप जानते हैं कि जिम्नोस्पर्म में एंडोस्पर्म जो गेमेटोफाइट है वो डेवलप करके टू और मोर आर्कीगोनिया बनाती है, तो यही आपका करेक्ट यहाँ पर आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ेंगे तो, तो पहले इकोलॉजी वाला पार्ट देखते हैं और इसमें निम्नलिखित में से गलत मिलान का चुनाव कीजिए। क्वेश्चन नंबर 122 मतलब 122, और यहां पर बेटा select the incorrect match in the following, जिसमें आपको फर्स्ट ऑप्शन में लिखा है कि टर्शरी कंज्यूमर मतलब कि टॉप कंज्यूमर, यहां पर हमारे पास में मैन एंड लॉयन, ये तो बात सही है, टर्शरी कंज्यूमर या टॉप कार्निवोर ये होते हैं। Secondary consumer bird, deer, wolf, यहाँ पर याद रखो सेकेंडरी कंज्यूमर है। इसका मतलब अगर मैं ट्रॉफिक लेवल अगर मेंशन करता हूँ तो प्राइमरी प्रोड्यूसर की ट्रॉफिक लेवल टी वन होगी, यहाँ पर इसे प्राथमिक उत्पादक कहते हैं। प्राइमरी कंज्यूमर की टी टू होगी, सेकेंडरी कंज्यूमर की टी थ्री होगी और ये टी फोर होगी। बच्चों यहाँ पर जो डियर है वो तो टी टू पे रहता है, लेकिन यहाँ आपको ये टी थ्री पे दिया गया है, ये इनकरेक्ट होगा। चलो बाकी के ऑप्शन भी देख लेते हैं। टी टू पे जू प्लैंकटॉन बिल्कुल सही प्राइमरी कंज्यूमर है, ग्रास होपर बिल्कुल सही, काउ भी बिल्कुल सही, और प्राइमरी प्रोड्यूसर के अंदर फाइटोप्लैंक्टन, ग्रास, ट्री बिल्कुल सही। इसका मतलब आपका आंसर यहाँ पर टू आ रहा है, क्योंकि डियर हर्बिवोर है, प्राइमरी कंज्यूमर है, ये सेकेंडरी कंज्यूमर नहीं होगा। आगे बढ़ें, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, और अगर नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम जाएं तो ये है क्वेश्चन 123, 123, और इस क्वेश्चन के अंदर आपको यहाँ पर कुछ ब्लैंक छोड़ा गया है जहाँ पर हमें ए बी सी को मेंशन करना है, और यहाँ भी बेटा आपको वही बताना है। यहाँ आपको primary producer T one, primary consumer T two, secondary consumer T three, tertiary consumer T four. यही बच्चों यहाँ पर प्राथमिक उत्पादक टी वन, प्राथमिक उपभोक्ता टी टू, ये टी थ्री और ये टी फोर हमें यहाँ पर बताना है। यहाँ जब आप देखेंगे तो ए मतलब कि ये प्रोड्यूसर होना चाहिए ऑप्शन के अंदर, ये भी ग्रास भी है, ट्री भी है, फाइटोप्लैंक्टन भी है, वोल्फ नहीं है। तो अभी तक एक दो तीन तीनों ऑप्शन हमारे पास सही जा रहे हैं। लेकिन अब बी सेकेंडरी कंज्यूमर है बच्चों, ये कार्निवोर है क्योंकि हर्बिवोर तो टी टू होता है। यहाँ पर मांसाहारी को आपको देखना है बी के अंदर, क्योंकि खरगोश ये यहाँ पर आप देख सकते हैं ये शाकाहारी है, हमें टी थ्री पर मांसाहारी को देखना है। तो यहाँ पर याद रखो वुल्फ आएगा, गॉट नहीं आएगा, स्मॉल फिश आ सकती है, लाइन भी टी थ्री पे हो सकता है। फिलहाल हम देखें तो यहाँ भी हमारे पास में ये वाला, इसको छोड़कर बाकी के ऑप्शन मैच कर रहे हैं। लेकिन बच्चों एक बात ध्यान दो, फोर्थ ऑप्शन तो पहले ही चला गया था, सेकंड ऑप्शन अब चला गया है, तो अब हमारे पास वन और थ्री में से सिलेक्शन लेना है। तो सी क्या होना चाहिए हम ध्यान देंगे। क्या सी यहाँ पर टर्शरी कंज्यूमर बर्ड होगी? नहीं रे बेटा, टर्शरी कंज्यूमर यहाँ पर बर्ड नहीं होती है। बर्ड्स यहाँ पर ये सेकेंडरी कंज्यूमर और प्राइमरी कंज्यूमर हो सकती है, क्योंकि ये सीड भी खाती है, ये यहाँ इंसेक्ट भी खाती है। जब सीड खाती है तो प्राइमरी कंज्यूमर इंसेक्ट खाती है, तो सेकेंडरी कंज्यूमर टर्शरी नहीं होगी। तो टर्शरी कंज्यूमर कौन होगा? और वो है लॉयन। तो आपके लिए यहाँ पर आंसर वन ही होगा। तो इस तरह से बच्चों आराम से सॉल्व कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं, आप जैसे बच्चों के लिए कोई मुश्किल नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, question 124। Select the correct match, select the correct match. यहाँ पर ये match, select the correct match in column one two three, सही मेल का चुनाव करना है वन टू थ्री में। रेगुलेट कौन करता है भाई? मैमल और प्लांट नहीं, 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 गलत। Conformer, confirm 99% animal and all plants. Osmoregulation, बच्चों इस तरह से देखना है आपको, थोड़ा ध्यान देना इसमें, इस तरह से देखना है कि रेगुलेशन कौन कर रहा है, मैमल्स कर रहे हैं लेकिन प्लांट नहीं करते मैमल्स। और यहाँ पर अगर मैं बर्ड लिखता तो पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाता क्योंकि वो थर्मोरेगुलेशन भी करते हैं, लेकिन क्योंकि प्लांट दे दिया तो ये ऑप्शन गलत हो गया। उसके बाद में कन्फर्मर में 99% एनिमल और ऑल प्लांट ये सही है, लेकिन ऑस्मोरेगुलेशन ये नहीं करते हैं क्योंकि कन्फर्मर ऑस्मोरेगुलेशन नहीं करते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट बच्चों यहाँ पर आपके पास में आ रहा है और वो है माइग्रेट साइबेरियन क्रेन, बिल्कुल करती है, केवलादेव नेशनल पार्क में ही आती है, तो थर्ड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट जा रहा है। और फोर्थ भी एक बार रीड कर लेते हैं कि सस्पेंड में हाइबरनेशन, जू प्लैंकटन नहीं, अरे जू प्लैंकटन तो बेटा डायापोज मतलब कि उपरति करते हैं, ये तो उपरति में जाते हैं, ये बेटा यहाँ पर शीत निष्क्रियता नहीं करते हैं, तो आपका करेक्ट आंसर थ्री ही यहाँ पर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन 144। ओहो, ये स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन आ गया है। पहला स्टेटमेंट हम यहाँ से रीड करते हैं, क्या दिया है हमें जरा एक बार पढ़ के देख लें। Net primary productivity is gross primary productivity minus respiration. यहाँ हिंदी में लिखा है कि सकल प्राथमिक उत्पादकता से श्वसन के दौरान हुई क्षति को घटा देते हैं तो हमें नेट प्राथमिक उत्पादकता प्राप्त होती है। बात बिल्कुल सही है, आप सब बच्चे जानते हैं, सबने पढ़ा हुआ है कि एनपीपी equals to G P P minus R. यहाँ पर net primary productivity is gross primary productivity minus respiration, बिल्कुल ठीक बात है। स्टेटमेंट वन करेक्ट है। स्टेटमेंट टू पढ़ते हैं। स्टेटमेंट टू में आपको यहाँ पर मेंशन किया है कि secondary productivity is produced by heterotroph, द्वितीयक उत्पादकता विषम पोषियों द्वारा बनाई जाती है। बात ये भी सही है, लेकिन क्योंकि एनपीपी की बात कर रहा है, ऊपर प्राइमरी प्रोडक्टिविटी नीचे सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी, दोनों स्टेटमेंट सही है, लेकिन स्टेटमेंट टू फर्स्ट का करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। तो जरा पढ़ते हैं। यहाँ पर हमारे पास में फर्स्ट ऑप्शन में दिया कि statement one and statement two are correct and statement two is correct explanation, नहीं चलेगा। Statement 1, statement 2 are correct, but statement 2 is not the correct explanation of statement 1. बिल्कुल सही बात है। सेकंड आपका answer. Statement 1 is correct but statement 2 is incorrect नहीं, स्टेटमेंट 1 इज इनकरेक्ट गलत है, तो आपका दो आपका आंसर हो रहा है। बहुत सिंपल बात। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। Question 184, read the following statement. यहां पर क्वेश्चन 184 को अगर आप देखते हैं तो read the following statement and find the incorrect. बच्चों आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट को देखना है, यहां से आपको असत्य कथन को देखना है, ये ध्यान रखेंगे। Many fish thrive in Antarctic water where the temperature is always below zero. यहां पर बात सही है। In aquatic environment, the sediment characteristic often determine the type of benthic animal that can thrive there. बिल्कुल एनसीईआरटी लिख रही है, सारे पॉइंट एनसीईआरटी से ही लिए गए हैं। अनेक मछलियां दक्षिण ध्रुवीय जल में खूब पनपती है, जहां का तापमान हमेशा शून्य से कम रहता है। रह पाती है ना वो, क्योंकि उनके पास में एंटी फ्रीजिंग प्रोटीन और ग्लिसरॉल होते हैं। बताया था ना क्लास में आपको। यहाँ सेडिमेंट कैरेक्टर जो कि एक्वेटिक एनवायरनमेंट में जो नीचे बेंथिक जोन बोले तो बॉटम में जो रह रहा है वो कौन सा एनिमल होगा, ये इस बात पर निर्भर करेगा कि उसके सेडिमेंट में है क्या। हो सकता है कि एक्वेटिक बॉडी जलीय काई के सेडिमेंट में मड ही मड हो, सैंड ही सैंड हो, रॉक ही रॉक हो। अगर मड है तो मड में रहने वाला आएगा, सैंड है तो सैंड में रहने वाला आएगा, रॉक है तो रॉक में रहने वाला आएगा। तो बच्चों यहाँ पर ये बात बिल्कुल सही है। थर्ड ऑप्शन रीड करते हैं। Microbes, archaebacteria flourish in hot spring and deep sea hydrothermal vent where temperature far exceed 100 degree. ये भी बात सही है, मोर देन 100 डिग्री टेम्परेचर में आर्कीबैक्टीरिया रह पाते हैं। Desert lizard have physiological ability. ओ हो हो हो, ये गलत, एनसीईआरटी लिख रही है desert lizard lack physiological ability.
that mammals have, इसलिए यहाँ पर ये गलत हो रहा है, तो फोर्थ ही आपका सीधा सीधा आंसर हो जाएगा, क्योंकि एनसीईआरटी में लिखा है कि desert lizard lack physiological ability, body के टेम्परेचर को रेगुलेट करने की फिजियोलॉजिकल एबिलिटी डेजर्ट लिजार्ड के पास नहीं होती बेटा, जो कि मैमल्स के पास में होती है वो इसके पास नहीं है। तो यहाँ लिखा है मतलब मरुस्थलीय छिप-, छिपकलियों में स्तनधारियों के समान कार्यिकी अनुकूलन की क्षमता उसके आवास के अधिक तापमान से बचने के लिए होती है। गलत बात है, नहीं होती है बेटा। तो आपका आंसर फोर, क्योंकि हमें इनकरेक्ट ही देखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कार्बन चक्र के लिए कौन सा एक सही नहीं है? सही नहीं है। व्हाट इज नॉट ट्रू, हमें नॉट ट्रू देखना है यहाँ। According to one estimate, 4 multiplied 10 to the power 13 kilogram of carbon is fixed in the biosphere through photosynthesis annually. ये तो करेक्ट है, तो बात सही है। एक अनुमान के अनुसार जैवमंडल में प्रकाश संश्लेषण के द्वारा चार गुणा दस की घात तेरह किलोग्राम कार्बन का स्थिरीकरण होता है, ये बात सही है। सेकंड हम यहाँ रीड कर रहे हैं statement, gaseous exchange of carbon between organism and environment are negligible. ये बात गलत है, ये तो फास्फोरस के लिए होता है बच्चों। फास्फोरस का गैशियस एक्सचेंज नेग्लिजिबल होता है। अरे कार्बन का गैशियस एक्सचेंज तो बहुत अच्छा होता है अपने एनवायरनमेंट के साथ। अगर ऐसा है तो ये इनकरेक्ट है, यही आपका आंसर यहाँ पर हो जाएगा। ये नगण्य नहीं, ये बहुत अधिक होता है कार्बन और, अ, सजीवों के मध्य, जीवों के मध्य, पर्यावरण, अ, में और जीवों के मध्य कार्बन का गैसीय विनिमय बहुत ज्यादा होता है। 71% carbon is found dissolved in ocean, बात सही है। Atmosphere only contain about 1% of total global carbon, ये भी सही है। सारे एनसीईआरटी पॉइंट है, लेकिन सेकंड ऑप्शन गलत है, वही हमारा आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। Next question 200, select the incorrect statement in the following. एक बार फिर इनकरेक्ट बताना है बच्चों, इस बार करेक्ट इनकरेक्ट वाले स्टेटमेंट आपके लिए यहाँ पर ज्यादा आ रहे हैं, आना भी चाहिए क्योंकि एआर क्वेश्चन में भी तो करेक्ट इनकरेक्ट को ही आपको ज्यादा देखना पड़ता है। A species may occupy more than one trophic level in the same ecosystem at the same time, बिल्कुल कर सकती है। स्पैरो स्पीसीज, स्पैरो स्पीसीज गोरैया जिसे हिंदी में कहते हैं, वो बेटा सीड भी खा सकती है और इंसेक्ट भी खा सकती है, एक से ज्यादा ट्रॉफिक लेवल पे आ सकती है। स्पीसीज लिखा है, ऑर्गेनिज्म नहीं बेटा। स्पीसीज का कोई एक इंडिविजुअल सीड खा रहा है तो कोई दूसरा वहां पर इंसेक्ट भी तो खा सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। सेम टाइम पर ऐसा हो सकता है स्पीसीज पे। एक जाति एक ही समय पर एक से अधिक पारिस्थितिक, एक ही पारिस्थितिक तंत्र में एक से अधिक पोषण रीतियों में अधिष्ठित हो सकती है, बिल्कुल ठीक बात है। लेकिन हमें तो यहाँ पर असत्य मतलब कि जो इनकरेक्ट है उसको देखना है। सेकंड पढ़ते हैं, Energy at high trophic level is always more than at a lower trophic level. ओहो, अरे आप तो जानते हैं ना कि जब हम टी वन से आगे की तरफ जाते हैं, T one, T two, T three, T four आगे की तरफ जाते हैं तो एनर्जी में तो कमी आती है रे बेटा, और एनर्जी में कमी आ रही है, एनर्जी तो डिक्रीज हो रही है, जबकि यहाँ पर लिखा है कि पोषण स्तर एक क्रियात्मक स्तर का पर, उच्च पोषण स्तर की ऊर्जा निम्न पोषण स्तर से सदैव अधिक होती है। ये अधिक नहीं कम होती है बच्चों, ये लोअर होती है, यहाँ पर ये लेस आएगी, मोर नहीं आएगी बेटा। तो आपका आंसर यहाँ पर सेकंड हो जाएगा। फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, इसमें कंफ्यूजन नहीं लेना है, फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, लेकिन आंसर आपका सेकंड यहाँ पर है क्योंकि हमें इनकरेक्ट देखना था। थर्ड और फोर भी पढ़ लेते हैं। Trophic level represent a functional level not a species as such, NCERT line जानते हैं। ट्रॉफिक लेवल काम को बताता है, किसी स्पीसीज को नहीं। In most ecosystem all the pyramids of number, energy and biomass are upright, ये भी एनसीईआरटी स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, लेकिन क्योंकि इनकरेक्ट देखना था तो आपका आंसर टू यहाँ पर होगा। तो इस तरह से ये इकोलॉजी के क्वेश्चन कंप्लीट है।
हाँ बच्चों, क्वेश्चन नंबर 125 क्या कह रहा है? Which of the following enzyme are not involve in DNA replication? DNA replication में कौन सा एंजाइम इन्वॉल्व नहीं होता है ना? पहला ऑप्शन है डीएनए लाइगेज। लाइगेज तो इन्वॉल्व होगा। लाइगेज क्या करता है? लाइगेज ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स को जोड़ने का काम करता है, तो लाइगेज तो इन्वॉल्व होगा। दूसरा ऑप्शन है डीएनए पॉलीमरेज, ये तो रेप्लिकेशन का मेन एंजाइम है, मेन काम तो डीएनए पॉलीमरेज का ही है। तीसरा ऑप्शन है हेलिकेज, हेलिकेज भी इन्वॉल्व होगा। हेलिकेज क्या काम करता है? अनवाइंडिंग का, है ना। चौथा ऑप्शन है बीटा गैलेक्टोसाइडेज, इसका रेप्लिकेशन में कोई रोल नहीं है। पेप्टाइडल ट्रांसफेरेज, इसका भी रेप्लिकेशन में कोई रोल नहीं है, है ना। क्या पूछा है? नॉट इन्वॉल्व, इसका मतलब डी और ई का इन्वॉल्वमेंट नहीं है, तो हमारा आंसर क्या आ गया? थर्ड, डी एंड ई का कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होता, ठीक है। अगला क्वेश्चन है during initiation, initiation of transcription, किसकी बात कर रहा है? ट्रांसक्रिप्शन में इनिशिएशन की। RNA polymerase enzyme bind to which part of transcription unit? चलो याद करो, ये आपका ऑपरेन कॉन्सेप्ट था, ये क्या था आपका आई जीन, ये क्या था प्रमोटर जीन, ये क्या था ऑपरेटर जीन, और फिर क्या आ गया आपका स्ट्रक्चरल जीन। तो आरएनए पॉलीमरेज की बाइंडिंग साइट किसके पास होती है? प्रमोटर के पास। क्या पूछे हमसे? आरएनए पॉलीमरेज कहां से आकर जुड़ता है, किससे आकर जुड़ता है? प्रमोटर। तो हमारा आंसर इसमें क्या जा रहा है? थर्ड, किससे जुड़ेगा? प्रमोटर से, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, what can be the blood group of offspring when both the parent have AB? मतलब मदर भी AB है, फादर भी AB है। हमें क्वेश्चन क्या कह रहा है, मदर भी AB है, फादर भी AB है, तो इसका जीनोटाइप क्या हो गया, IA IB। इसका जीनोटाइप क्या हो गया, IA IB। तो कौन कौन से ब्लड ग्रुप पॉसिबल है, एक छोटा सा चेकर बोर्ड बना लेते हैं। यहां से कौन सा गैमेट आ गया, IA IB। यहां से क्या आ गया, IA IB, है ना। तो ये क्या बन गया हमारा, IA IA, blood group क्या हो गया, ए। ये क्या बन गया हमारा, IA IB, blood group AB। ये क्या बन गया हमारा, IA IB, blood group AB। ये क्या बन गया हमारा, IB IB, blood group B। मतलब कौन सा पॉसिबल है, ए पॉसिबल है, बी पॉसिबल है, ए बी पॉसिबल है, पर ध्यान से देखो ओ कहीं भी नहीं आ रहा। तो पहला ऑप्शन क्या है, ए एंड बी ओनली, नहीं भाई ए और बी के साथ ए बी भी तो है, ए बी ओनली नहीं, A B A B and O, O नहीं बन पाएगा, A B and A B। तो क्या आ गया आंसर, 4। ए पॉसिबल है, बी पॉसिबल है और ए बी भी पॉसिबल है। Answer is the 4। Which of the following option is correct for the Hardy Weinberg? बिल्कुल सिंपल सा, हार्डी विनबर्ग क्या कहता है, P plus Q is equal to 1। P क्या है, फ्रीक्वेंसी ऑफ डोमिनेंट एलिल, और Q क्या है, फ्रीक्वेंसी ऑफ रिसेसिव एलिल, है ना। और हार्डी विनबर्ग क्या कहता है कि कोई भी जो आइडियल पॉपुलेशन होती है, आइडियल पॉपुलेशन में डोमिनेंट एलिल और रिसेसिव एलिल की फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट होती है और कांस्टेंट वैल्यू क्या आती है, 1। P plus Q is equal to 1। तो हमारा ऑप्शन नंबर 1 क्या कह रहा है, P plus Q is equal to 1। Given pedigree represent, ये पेडिग्री दी हुई है हमें, है ना। तो पहला अगर अपन कपल देखते हैं तो पहले कपल में देखें कपल क्या है, नॉर्मल है। अगर कपल नॉर्मल होता है तो याद करो किसके चांस होते हैं, रिसेसिव डिसऑर्डर। कपल का बच्चा अफेक्टेड आ रहा है, मतलब कंफर्मेटरी ये हमारे पास रिसेसिव डिसऑर्डर हो गया, है ना। तो मतलब पहला रिसेसिव पॉसिबल है, दूसरा डोमिनेंट पॉसिबल नहीं है, एक्स लिंक डोमिनेंट पॉसिबल नहीं है, वाई लिंक भी पॉसिबल नहीं है। तो हमारा पहले में आंसर आ गया, क्या बन गया हमारा ये रिसेसिव डिसऑर्डर। तो एक ही चॉइस हमारे पास, autosomal recessive. Okay, dominancy is not an autonomous feature of a gene और द प्रोडक्ट। याद करो बच्चे, ये स्टेटमेंट किसके लिए एप्लीकेबल होता है, प्लियोट्रोपिज्म। कि प्लियोट्रोपिज्म के केस में डोमिनेंसी जीन का या इसके प्रोडक्ट का ऑटोनॉमस फीचर नहीं है। और प्लियोट्रोपिज्म क्या कहता है, प्लियोट्रोपिज्म क्या है, one gene many character, one gene many character, है ना। अब इसमें से छांट लेंगे। More than one gene influence the same phenotype, ये तो बच्चों पॉलीजेनिक हो गया।
क्या हो गया ये तो पॉलीजेनिक हो गया। More than one phenotype is influenced by the same gene, बिल्कुल सही, pleiotropism. More than one genotype is influenced by the same gene, नहीं, ये तो सेंसलेस स्टेटमेंट आ रहा है। More than one allele are there for a character, ये किसकी कहानी आ गई, मल्टीपल एलिलिज्म की आ गई ना, उसमें दो या दो से ज्यादा। तो ये स्टेटमेंट किसके लिए सही है, प्लियोट्रोपिज्म। और प्लियोट्रोपिज्म में हमारा स्टेटमेंट क्या जा रहा है, second, one gene many character. The part of the beta chain of haemoglobin of a person suffering from sickle cell anaemia, मतलब सिकल सेल एनीमिया का हीमोग्लोबिन दिखा रहा है। सिकल सेल एनीमिया में क्या होता है, हीमोग्लोबिन एस होता है, है ना। तो द ब्लैंक सर्कल रिप्रेजेंट, तो सिकल सेल एनीमिया में क्या होता है, सिक्स पोजीशन पर क्या आता है, वेलिन। चलो याद करो, ग्लूटामिक एसिड की जगह, ग्लूटामिक एसिड की जगह क्या आया, वेलिन। जी ए जी की जगह क्या आया, जी यू जी। तो सिक्स पोजीशन पे कौन सा है, वेलिन, है ना। अब ऑप्शन क्या है इधर, द ब्लैंक सर्कल रिप्रेजेंट सिक्स क्या है, वेलिन, सेम एज वन, तो वन क्या है, वेलिन, यहां भी क्या आएगा, वेलिन, तो हमारा आंसर वन आ गया। सेम एज टू, टू तो हिस्टिडीन है, गलत हो गया। सेम एज थ्री, थ्री ल्यूसिन है, गलत हो गया। सेम एज फाइव, फाइव प्रोलिन है, ये भी गलत हो गया। तो आंसर क्या आ गया, वन। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन था। Henking observe that in few insect, in few insect male 50% of the sperm received a specific nuclear structure known as the X body. मतलब 50% स्पर्म जो है, 50% स्पर्म के पास X body है, whereas other 50%, other 50% sperm जो है इनके पास X body नहीं है। इसका मतलब यहां दो तरह के स्पर्म बन रहे हैं, 50% के पास X है, 50% के पास X नहीं है। तो क्या सेंस आ गया, मेल क्या है, X नॉट है, मेल क्या है, X नॉट। तो याद करो बच्चों, ये कौन सा मेथड हो गया, X एक्स एक्स नॉट। तो ऑप्शन छांट लीजिए, एक्स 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 वाई गलत, क्योंकि यहां तो 50% के पास X आएगा, अदर 50 के पास Y आएगा। दूसरा एक्स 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 नॉट, 50% के पास X होगा, 50 के पास X नहीं होगा। जेड डब्ल्यू जेड जेड ये तो गलत मेथड है, ये तो बर्ड्स में अप्लाई होता है, ठीक है। और हैप्लोडिप्लोइडी किस पे अप्लाई होता है, ये हनी बी, हनी बी। तो ये जो लैंग्वेज है किसकी आ रही है, X X X not method की। For the genetic material which criteria is not essential, ध्यान से पकड़ना बच्चे, क्या करें, not essential, not essential, should be able to replicate, should be able to generate its replica होना चाहिए।
रेप्लिकेशन की पावर तो बहुत ही जरूरी है, ये पावर तो होनी चाहिए। It should have catalytic property, catalytic property का होना जरूरी नहीं है। It should be chemically and structurally stable, बिल्कुल होना चाहिए। It should be able to express itself in the form of Mendelian character, ये भी होना चाहिए। क्या कह रहा है? नॉट एसेंशियल, तो ये एसेंशियल है, ये एसेंशियल नहीं है, ये एसेंशियल है, ये एसेंशियल है, तो क्या बन गया आंसर हमारा? Second, it should have catalytic property. Which of the following is a recognition site for Eco R1? चलो इको आर वन की साइट याद करो सारे बच्चे, G A A T T C C T T A A G, और कट कहां लगता है? जी ए के बीच। तो याद करो क्या बनते हैं? स्टिकी एंड। क्या बनते हैं? Sticky end. तो छांट लीजिए G A T A T C, गलत। ये तो बच्चों याद करो इको आर फाइव की साइट है, Eco R five, G A A T T C, answer आ गया हमारा, ठीक है। तो सेकंड आंसर बन गया हमारा G A A T T C. Which of the following statement is true for the BT cotton? BT cotton के लिए पूछ रहे हैं ना हमसे। विटामिन ए एनरिच नहीं, ये तो गोल्डन राइस है। विटामिन ए एनरिच क्या बनाया है? Golden rice. इंसेक्ट रेजिस्टेंट सही है, with a gene from Bacillus thuringiensis ये भी सही है। इस कौन सा जीन लिया था यहां से? क्राई जीन, और क्राई जीन को क्रॉप में ट्रांसफर किया, इसे क्या कहा गया? बीटी क्रॉप। तो सेकंड चॉइस हमारे पास आ रही है। इंसेक्ट रेजिस्टेंट सही है, develop by the RNA interference नहीं, बीटी कॉटन आरएनए इंटरफेरेंस से नहीं बनाया, आरएनए इंटरफेरेंस से तो निमेटोड रेजिस्टेंस लाए हैं। ड्रॉट टॉलरेंट ये भी गलत हो गया हमारा, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या बन गया? Second, it is the insect resistant with the gene from Bacillus thuringiensis. Match the column 1 with column 2 corresponding insect pest resistance variety and select the correct option. ठीक है, कॉलम 1 में क्या है? Flat bean, okra, brassica, Pusa Gaurav, Pusa same, Pusa Sawani. चलो मैच करते हैं। फ्लैट बीन, पूसा सेम, 1 का ए का क्या है? 2, तो ए का 2, ए का 2, ए का 3, ये दोनों हट गए, तो ये दोनों बच गए। ओकरा, ओकरा में क्या था? सवानी, बी का 3, तो बी का 1 ये भी हट गया, बी का 3, ये हमारा आंसर आ गया, है ना। ए का फ्लैट बीन का पूसा सेम, बी का थर्ड ओकरा का सवानी, ब्रेसिका का गौरव, ठीक है। Match the different organism column 1 and their use in column 2 and select the correct answer from the codon codes given below. ठीक है, Lactobacillus acidophilus, Saccharomyces cerevisiae, Propionibacterium shermanii and Spirulina.
Formation of alcoholic beverage, alcoholic beverage के लिए क्या काम लाते हैं हम? Saccharomyces cerevisiae. Single cell protein spirulina, conversion of milk into curd lactobacillus, formation of Swiss cheese Propionibacterium. चलो मैच करो, ए का थर्ड, आइए ए का थर्ड, ये पॉसिबल है, ये पॉसिबल है, ये ये हट गए। B Saccharomyces cerevisiae, formation of alcoholic B, B का वन, दोनों पॉसिबल आ रहे हैं। प्रोपिनियो बैक्टीरियम, स्विस चीज, तो सी का क्या बन रहा है? फोर, ये सी का थर्ड गलत, सी का सेकंड गलत, ये आ गया हमारा answer number second. Okay, select the option showing the correct sequential step. Okay, ये हमसे वहां पूछ रहे हैं, तो याद करो सबसे पहला स्टेप क्या होता है? Germ plasm collection, germ plasm collection. तो ये पहला स्टेप ही गलत हो गया, जर्म प्लाज्म कलेक्शन होल्ड करते हैं, सिलेक्शन ये भी गलत हो गया, जर्म प्लाज्म कलेक्शन होल्ड करते हैं। तो पहला स्टेप जर्म प्लाज्म कलेक्शन, उसके बाद क्या होता है? Selection of parent, germ plasm collection के बाद सिलेक्शन ऑफ पेरेंट, ठीक है, सिलेक्शन ऑफ पेरेंट ठीक है, आगे बढ़ना पड़ेगा। सिलेक्शन ऑफ पेरेंट्स के बाद क्या करवाया जाता है? हाइब्रिडाइजेशन, है ना। तो सिलेक्शन के बाद हाइब्रिडाइजेशन, सिलेक्शन के बाद में ये भी ठीक आ रहा है, और आगे बढ़ना पड़ेगा। गुड। हाइब्रिडाइजेशन के बाद क्या करवाई जाएगी? हाइब्रिडेशन करवाने के बाद में क्या करेंगे हम? सुपीरियर का सिलेक्शन करेंगे, सुपीरियर का सिलेक्शन करेंगे, तो सिलेक्शन ऑफ सुपीरियर सही आ रहा है। टेस्टिंग नहीं, ये स्टेप बाद में होगा। सुपीरियर का सिलेक्शन करने के बाद क्या किया जाएगा? Testing and release of new variety. तो क्या बन रहा है इसके अंदर हमारा आंसर? सेकंड, ठीक है। In the example of incomplete dominance, pure red flower plant were crossed with the pure white flower. किसका केस है? इनकम्प्लीट डोमिनेंस का। तो रेड का क्रॉस किससे करा रहा है? व्हाइट, मतलब कैपिटल आर कैपिटल आर का क्रॉस स्मॉल आर स्मॉल आर से करवा रहा है। ये कैपिटल आर, यहां से स्मॉल आर, तो कैपिटल आर स्मॉल आर बन गया। क्या बन गया? पिंक। क्यों बन गया पिंक बच्चों? क्योंकि इनकम्प्लीट डोमिनेंस का केस हमें इसने बताया हुआ है, है ना। एंड द एफ वन इंडिविजुअल है पिंक फ्लावर, ठीक है। Which one of the following is not correct? Okay, क्या पूछ रहा है? नॉट करेक्ट, मतलब इस पिंक के रिस्पेक्ट में क्या करेक्ट नहीं है। Okay, pink flower plant will produce only pink flower of pink, ये तो गलत हो गया। ये जो पिंक फ्लावर बना है, अब आप इसका क्रॉस अगर रेड से कराएंगे तो रेड और पिंक आएगा, अगर आप इसका क्रॉस व्हाइट से करवाएंगे तो व्हाइट और पिंक आएगा, अगर आप इसका क्रॉस पिंक से करवाएंगे तो रेड व्हाइट पिंक तीनों ही आएंगे। लेकिन ये क्या कह रहा है कि ओनली पिंक, गलत हो गया।
है ना। Pink flower plant will produce offspring having three kind of flower itself pollinate, बिल्कुल सही है। अगर आप कैपिटल आर स्मॉल आर का क्रॉस कैपिटल आर स्मॉल आर से कराएंगे तो कैपिटल आर कैपिटल आर भी आएगा, कैपिटल आर स्मॉल आर भी आएगा, स्मॉल आर स्मॉल आर भी आएगा। ये क्या हो गया रेड, ये क्या हो गया पिंक, ये क्या हो गया व्हाइट। इसका मतलब ये हमारा सही आ रहा है। The gene of the hybrid pink flower plant will segregate if self, बिल्कुल सही है। ये दोनों क्या करेंगे, जब गैमेट बनेंगे एक दूसरे से अलग होकर रैंडमली गैमेट में ट्रांसफर होंगे। क्यों, याद करो लॉ ऑफ सेग्रीगेशन तो यूनिवर्सल लॉ है, उसका तो कोई एक्सेप्शन है ही नहीं, है ना। तो ये स्टेटमेंट भी हमारा सही आ रहा है। Half of the offspring of the pink flower plant will be homozygous if was self pollinate, बिल्कुल सही है। हमने इसका सेल्फ पोलिनेशन कराया तो ये रेशियो क्या है हमारा वन टू वन, ये हमारा हाँ हाँ बच्चे, ये हमारा होमोजाइगस, ये हमारा होमोजाइगस, ये हेटेरोजाइगस, ये होमोजाइगस, तो एक और एक दो क्या बन गए हमारे होमोजाइगस, ये क्या बन गया हेटेरोजाइगस। तो होमो और हेट्रो का रेशियो क्या रहा है two ratio two, one ratio one, तो ये स्टेटमेंट भी हमारा सही आ रहा है, ठीक है। तो क्या पूछा था हमसे, नॉट करेक्ट, तो आंसर क्या आ गया हमारा one, answer one. Find out the correct match the column one two and three, यहां पे वन मिस हो रहा है, one two and three. Okay, Meselson and Stahl, Hershey and Chase, Griffith Taylor. चलो बच्चों, मेसेल्सन स्टॉल ने काम किस पर किया, ई कोलाई। ए का क्या रहा है सी, ए का सी, ए का ये हट गया, ये हट गया, ए का क्या बैठ गया सी, है ना। अब चलिए, अब ई कोलाई पर काम करके मेसेल्सन स्टॉल ने क्या प्रूव किया था, prove that the replication semi conservative, बिल्कुल सही। ए का सी और सी का वन, ए का सी, सी का टू, ये भी हट गया, ए का सी और सी का वन, है ना। ये तो अपन देख लिया, बाकी मैच करते हैं। टू का ए, टू हर्षे एंड चेज ने काम किस पर किया था, बैक्टीरियोफाज, बिल्कुल सही। टू का ए साथ में क्या रहा है फोर, और बैक्टीरियोफेज पे काम करके क्या प्रूव किया, that DNA is the genetic material, सही जा रहा है। थर्ड ग्रिफिथ, ग्रिफिथ ने काम किस पर किया, स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी, थर्ड का डी, और क्या प्रूव किया, प्रूव दैट क्रोमोसोम। ग्रिफिथ ने क्या प्रूव किया था, ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल बिल्कुल सही आ रहा है। टेलर ने काम किस पर किया? वीसीएफ फाबा, फोर का बी, फोर का बी, और क्या प्रूव किया? That chromosome also replicate semi conservatively. बस ऐसे क्वेश्चन में ध्यान रखो कि पहले आप एक को पकड़ लो, जो तरीका मैं यूज करूं ना यार, बस टाइम भी बचेगा। एक को पकड़ो, एक ही मैचिंग निकालो और ऑप्शन में आ जाओ, तो आपका टाइम बहुत ही कम लगेगा इसके अंदर। जैसे मैंने ये किया ना, एक को पकड़ा, एक ही मैचिंग निकाली और उससे आंसर निकाल के मैंने सबको क्रॉस मैच कर दिया, ठीक है। Which of the following not a salient feature of the double helical structure of DNA? Not a salient feature, not. It is made up of two polynucleotide chains, सही है। Where the backbone is constituted by the sugar and phosphate, सही है। And the base project inside, बिल्कुल सही है। मतलब पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही आ रहा है। टू चेन है पैरेलल, पैरेलल नहीं होता बच्चों, एंटी पैरेलल होता है। ये स्टेटमेंट गलत है। क्या पूछा? नॉट ए सैलिएंट, तो आंसर तो हमारा आ गया। The two base in the strand are paired through the hydrogen bond, बिल्कुल सही है। ये डीएनए का एक स्ट्रैंड है, ये दूसरा स्ट्रैंड है, यहां मान लो जी है तो जी किससे पेयर करेगा? सी से। जी और सी के बीच क्या बनेंगे? हाइड्रोजन बॉन्ड। तो ये स्टेटमेंट भी सही आ रहा है। Two chain are coiled in a right handed fashion, ये भी बिल्कुल सही है। क्या होता है राइट हैंडेड कॉइलिंग? क्या पूछा? नॉट करेक्ट, तो पहला करेक्ट है, तीसरा करेक्ट है, चौथा करेक्ट है, सेकंड इनकरेक्ट हो गया, तो आंसर हमारा आ गया second. The process in translation require the transfer of genetic information from. Translation में क्या होता है याद करो, ट्रांसलेशन का मतलब क्या है? ट्रांसलेट करना, एक लैंग्वेज को दूसरी लैंग्वेज में बदलना। मतलब ट्रांसलेशन के अंदर जो पॉलीन्यूक्लियोटाइड लैंग्वेज होती है, पॉलीन्यूक्लियोटाइड लैंग्वेज को किसमें बदला जाता है? पॉलीपेप्टाइड। या दूसरी भाषा में कह दो कि न्यूक्लियोटाइड का जो पॉलीमर होता है, न्यूक्लियोटाइड पॉलीमर को किसमें बदला जाता है? अमाइनो एसिड पॉलीमर, है ना। तो पहला ऑप्शन क्या है? A polymer of amino acid to a polymer of carbohydrate गलत हो गया। पॉलीमर ऑफ डीऑक्सी, ये गलत हो गया बच्चों, डीऑक्सी नहीं होता, राइबो होता है, क्योंकि ये मैसेज कौन लेकर आएगा? आरएनए। कौन सा आरएनए? एमआरएनए। तो इसमें क्या है? राइबो न्यूक्लियोटाइड है। यहां बच्चों ने गलत किया होगा, डीऑक्सी नहीं राइबो, तो ये भी हमारा गलत। ए पॉलीमर ऑफ राइबो न्यूक्लियोटाइड सही जा रहा है, to a polymer of amino acid सही जा रहा है, तो हमारा आंसर तो आ गया थर्ड। चौथा देख लेते हैं, a polymer of amino acid to protein, ये भी गलत हो गया, है ना। तो क्या हो गया आंसर हमारा third, polymer of ribonucleotide to a polymer of amino acid. The functional location of which of the following enzyme is nucleolus. बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। ये सेल है, सेल के अंदर ये न्यूक्लियस है और न्यूक्लियोलस के न्यूक्लियस के अंदर ये न्यूक्लियोलस है। न्यूक्लियोलस की बात कर रहा है, इसका मतलब ऑटोमेटिकली बच्चों ये किसकी बात कर रहा है? यूकैरियोट्स की।
एक चीज यहां क्लियर हुई। अब यूकैरियोट्स में न्यूक्लियोलस में क्या बनता है? आरआरएनए। क्या बनता है? आरआरएनए। और आरआरएनए बनाने का काम कौन करता है? आरआरएनए बनाने का काम करता है डीएनए पॉलीमरेज फर्स्ट। ये तो क्वेश्चन है, फंक्शनल लोकेशन और which of the following enzyme is nucleolus. तो आरएनए पॉलीमरेज वन कहां होता है? न्यूक्लियोलस में होता है। क्या बनाता है ये? आर आरएनए। कौन सा आरएनए? 18, 5.8 एंड 28। याद है? 5S ये नहीं बनाएगा, 5S बनाएगा थर्ड। तो हमारा आंसर आ गया आरएनए पॉलीमरेज वन। कहां होता है? न्यूक्लियोलस में। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है ये। क्लियर है सब बच्चों के question? What step does not involve in DNA fingerprinting? DNA fingerprinting में क्या स्टेप इन्वॉल्व नहीं है? जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस, डीएनए सेगमेंट को सेपरेट करने के लिए, सॉदर्न ब्लॉटिंग, जेल से पेपर पे ट्रांसफर करना है, ज्वाइनिंग ऑफ डीएनए फ्रेगमेंट नहीं, यहां डीएनए फ्रेगमेंट की ज्वाइनिंग नहीं होती, हाइब्रिडाइजेशन होता है। यहां बच्चों ने मार खाई होगी। जब हम पेपर पर वीएनटीआर ला चुके हैं, पेपर पे जब हमारे पास फ्रेगमेंट आ चुके हैं, तो इन फ्रेगमेंट के साथ, फ्रेगमेंट के साथ हमें क्या जोड़ना होता है? प्रोब। क्या जोड़ना होता है? प्रोब। तो प्रोब का जुड़ना क्या कहलाता है? हाइब्रिडाइजेशन। डन। ऑटो रेडियोग्राफी बिल्कुल सही है, ऑटो रेडियोग्राफी करेंगे तभी तो प्रिंट डेवलप होगा। इतना काम करने के बाद इसको किससे एक्सपोज करेंगे? एक्स रे से। और जब एक्स रे से एक्सपोज करेंगे तभी तो हमारे पास इस तरह के बैंड बनकर नजर आएंगे। ये जो बैंडिंग पैटर्न होता है, यही बैंडिंग पैटर्न क्या कहलाता है? डीएनए फिंगरप्रिंट। तो जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस करवाया जाता है, सॉदर्न ब्लॉटिंग करवाई जाती है, ये नहीं होगा, और ऑटो रेडियोग्राफी भी करवाई जाती है। क्या पूछे? नॉट इन्वॉल्व, तो क्या आ गया हमारा थर्ड। ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। टैक पॉलीमरेज, ये तो बड़ा बहुत ही सिंपल सोबर सा क्वेश्चन है और लगभग हर साल मान के चलो ये क्वेश्चन आ ही जाता है। टैक पॉलीमरेज किससे मिलता है? थर्मस एक्वेटिकस। किससे मिलता है? Thermus aquaticus. थर्मस एक्वेटिकस याद करो, थर्मोफिलिक बैक्टीरिया है जिसकी मैक्सिमम एफिशिएंसी जो होती है वर्क करने की 72 डिग्री पर होती है। ठीक है, तो Taq polymerase which is used to amplification of DNA related with the Thermus aquaticus. ये भी बहुत प्यारा क्वेश्चन है, इसके आने के चांस बहुत ज्यादा है। In the presence of chromogenic substrate recombinant bacteria, recombinant पूछ रहा बच्चों, रिकॉम्बिनेंट बैक्टीरिया का मतलब ये जो हमारा वेक्टर था, इस वेक्टर के पास ए आर तो था, एआर तो था, लेकिन इसके पास लैक जेड नहीं था। लैक जेड नहीं है, क्यों नहीं है? क्योंकि रिकॉम्बिनेंट की बात कर रहा है, इसका मतलब इसके अंदर आपका gene of interest, gene of interest आ चुका है, आ चुका है, इसका मतलब आपका लैक जेड नॉन फंक्शनल है। अगर लैक जेड नॉन फंक्शनल है, इसका मतलब एंजाइम नहीं बनेगा, एंजाइम नहीं बनेगा तो क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट पर वर्क नहीं होगा, तो ब्लू कलर नहीं आएगा, है ना। तो रेड कॉलोनी गलत, कलरलेस सही, ब्लू कलर गलत, ग्रीन कलर गलत, कलर आएगा ही नहीं, तो रिकॉम्बिनेंट क्या बनाएगा? कलरलेस। यहां हमारे बच्चे क्या गलती करते हैं, अगर बेटा आपको नॉन रिकॉम्बिनेंट पूछता ना तो ब्लू कलर आता, रिकॉम्बिनेंट पूछा है तो कलर नहीं आएगा। बस ये वर्ड पकड़ना, वो रिकॉम्बिनेंट पूछ रहा है या नॉन रिकॉम्बिनेंट, इस बात का विशेष ध्यान रखना सब बच्चों। बार बार बच्चे यही गलती करते हैं, रिकॉम्बिनेंट नॉन रिकॉम्बिनेंट में कंट्राडिक्शन ले आते हैं, ठीक है। कॉपी चेक करो सारे अपनी अच्छे से, कॉपी में हर एक डायग्राम में बहुत क्लियर कट लिखा हुआ है क्या केस आएगा। DNA precipitation out of a mixture of biomolecule can be achieve. Precipitation के लिए बेटा क्या यूज करते हैं? बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, क्या यूज करते हैं प्रेसिपिटेशन के लिए? इथाइल अल्कोहल। क्या यूज करते हैं? इथाइल अल्कोहल। तो क्या आ जाएगा? चिल्ड इथेनॉल। बिल्कुल सिंपल सोबर सा question. Which of the following statement is regarding gene therapy is are correct? क्या पूछा है? करेक्ट। बस सारे बच्चे विशेष ध्यान दो, मैंने क्लास में बार बार बोला है, पहले क्या सर्कल में कर लो, करेक्ट पूछा है इनकरेक्ट पूछा है, ये बात पहले सर्कल में लो, फिर दिमाग लगाओ। क्या पूछा है? Correct. It is a application of biotechnology in which a defective gene is manipulated by introduction of a normal. बिल्कुल सही, ये स्टेटमेंट हमारा करेक्ट आ रहा। दूसरा, the genetic disorder that are being investigated for gene therapy range from sickle cell anaemia to severe combined, ये भी बिल्कुल सही। अरे जीन थेरेपी तो टेक्निक है जिससे हम जेनेटिक डिसऑर्डर को आसानी से रिमूव कर सकते हैं। सिकल सेल एनीमिया भी जेनेटिक डिसऑर्डर है और हमारा स्किड भी जेनेटिक डिसऑर्डर है। ये तो हमारी अप्रोच है, कर पाए नहीं कर पाए दैट डजेंट मैटर, बट हमारी अप्रोच क्या है जीन थेरेपी में, जीन थेरेपी अप्रोच क्या है, हमें करेक्ट करना है। ठीक है, सक्सेस रेशियो हर किसी में नहीं मिली, बट हमारी अप्रोच तो है, हमारा फ्यूचर टारगेट तो, हमारा गोल तो है। The first clinical gene therapy was given in 1992 a 4 year old girl, बिल्कुल सही। किसकी कमी थी? एडीए, ये भी सही आ रहा है, और ऑल द मतलब चारों ही सही आ गया, तो सारे सही आ गए। क्या पूछा है? करेक्ट, ये भी सही, ये भी सही, ये भी सही, तो क्या आ गया? All of these, fourth answer.
Which of the following not correctly, not correctly describe पूछा ना, vector able to carry foreign gene in the host cell, बिल्कुल सही। वेक्टर का काम ही क्या है, जीन को कैरी करना। Gene gun technique which introduce DNA into the host cell via DNA coated gold और टंगस्टन, गोल्ड टंगस्टन बिल्कुल सही, बस यहां मार खाते हैं। गोल्ड और टंगस्टन से कोट करके बुलेट्स बनाते हैं, बुलेट्स को बॉम्बार्ड करते हैं टारगेट सेल पे, ये भी बिल्कुल सही। Gel electrophoresis technique use for separation of DNA fragment through a gel with subject, बिल्कुल सही। जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में क्या किया जाता है, याद है सब बच्चों को? यहां पर आपने सैंपल लोड किया, यहां पर आपने इलेक्ट्रिक फील्ड लगाया, एक एंड को नेगेटिव दूसरे एंड को पॉजिटिव, तो डीएनए क्या करेगा, पॉजिटिव एंड की तरफ मूव करेगा। रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस डिग्रेड, बिल्कुल सही, द बैक्टीरियल डीएनए। देखो यहां गड़बड़ होगी बेटा, आरई, आरई बैक्टीरियल डीएनए को डिग्रेड नहीं करता, आरई वायरल डीएनए को डिग्रेड करता है। बैक्टीरियल डीएनए तो मिथाइलेटेड है, बैक्टीरियल डीएनए तो मिथाइलेटेड है, और मिथाइलेटेड साइट्स पर आरई काम नहीं करता। बस ये एक वर्ड पकड़ना था हमें। बहुत प्यारा क्वेश्चन है ये भी, बहुत शानदार क्वेश्चन है। हमारे बच्चों ने डीएनए देख लिया, डिग्रेड देख लिया, अरे बैक्टीरियल डीएनए को डिग्रेड नहीं करेगा, वायरल को डिग्रेड करेगा। ओके ठीक है बच्चों।
हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? बराबर आप मेहनत करने में लगे हुए हैं क्योंकि सात तारीख अब बहुत ज्यादा दूर नहीं है। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप पूरे जी जान से जुटे हुए होंगे अपनी तैयारी में, और आज का पेपर भी आपने उसी एनर्जी के साथ दिया होगा जैसा कि अभी तक देते आए हैं, और जैसा कि आने वाले दिनों में भी प्रैक्टिस पेपर्स आप देंगे और उससे भी ज्यादा एनर्जी लेके आप सात तारीख को उतरेंगे इस युद्ध के मैदान में जिसे हम नीट यूजी 2023 कहते हैं। ठीक है, तो उसी सिलसिले में आज फिर हम आगे बढ़ते हैं। आज के पेपर के कुछ क्वेश्चंस मैं यहाँ पे डिस्कस करने जा रहा हूं और उनको आप ध्यान से सुन लीजिएगा। ज्यादातर सभी जो है यहाँ पे आप देखेंगे कि एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चंस हैं, ज्यादा आपको माथाफोड़ी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी यदि आपने एनसीईआरटी को बहुत ढंग से word by word, line by line आपने अच्छे से रिवाइज किया हुआ है। तो चलिए बच्चों, चलिए बच्चों आ, पहला क्वेश्चन लेते हैं, question number 157। Question number 157, what is not true for adipose connective tissue? What is not true, हमें किसका जवाब देना है? हमें देना है इसका जवाब, व्हाट इज नॉट ट्रू। हम ये कह सकते हैं what is incorrect, what is not correct, like that. ठीक, what is not true for adipose connective tissue? Adipose connective tissue, पहला ऑप्शन है बच्चों form supportive framework for epithelium. बच्चों Adipose connective tissue supportive framework नहीं बनाता एपिथेलियम का, बल्कि areolar connective tissue form supportive framework for epithelium. ये एनसीईआरटी की लाइन है पेज 103 पर, जहाँ एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू दिया हुआ है। तो इस लिहाज से ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। तो जो पूछा गया है नॉट ट्रू, तो उसके हिसाब से तो यही ऑप्शन आंसर होना चाहिए, लेकिन फिर भी एक बार को देख लेते हैं बाकी ऑप्शंस भी। जैसे कि इट प्रोवाइड्स कुशनिंग, बिल्कुल सही है। एडिपोज कनेक्टिव टिश्यू जो है वो कुशनिंग प्रोवाइड करता है बॉडी ऑर्गन्स को, बॉडी सरफेस को, और इस तरह से जो है it protects body organs, body surface from shocks and jerks. तो ये बात सही है, इट इज ट्रू, ये ट्रू है। Excess of nutrients are stored as fats, NCERT की लाइन है जहाँ एडिपोज कनेक्टिव टिश्यू 103 पेज नंबर पे दिया है 11th की एनसीईआरटी में, वहाँ पर ये लाइन है कि होता क्या है कि जो एक्सेस ऑफ, uh, न्यूट्रिएंट्स हैं they are converted, they are transformed into fat and they are stored as fat. ठीक है, तो ये भी सही है। ठीक है, it is also true. Contains large number of adipocytes. तो बच्चों एडिपोज कनेक्टिव टिश्यू के जो सेल्स होते हैं जिनमें फैट स्टोर्ड रहता है लोब्यूल्स के फॉर्म में, ग्लोब्यूल्स के फॉर्म में, उनको हम एडिपोसाइट्स कहते हैं। तो एडिपोज कनेक्टिव टिश्यू में जो सेल्स हैं उनके, उनको एडिपोसाइट्स कहा जाता है। This is also true. तो हम देख रहे हैं कि second, third and fourth are true, not true कौन सा है? फर्स्ट। तो इसका आंसर जो है वो फर्स्ट होगा। ठीक है, इसके बाद आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 158। 158 क्या कहता है? Dense irregular connective tissue is present in. बच्चों बहुत ही आसान सवाल है। Dense irregular connective tissue is present in number 1 skin, number 2 tendons, number 3 ligaments, number 4 both 2 and 3। बच्चों हम अगर केवल एनसीईआरटी पे फोकस करते हैं तो वहाँ पर डेंस कनेक्टिव टिश्यू की बात कही गई है जो कि दो टाइप्स में बताए गए हैं, dense regular and dense irregular. Dense regular के दो एग्जांपल्स दिए गए हैं, टेंडन्स और लिगामेंट्स, और डेंस इरेगुलर, डेंस इरेगुलर का जो एग्जांपल वहाँ पे दिया गया है that is skin. Dense irregular connective tissue is present in the skin. Page number 103 पर ही लास्ट लाइन जो है वहाँ पर उस पेज पर वहीं पर ये एग्जाम्पल दिया गया है, that is skin, and the answer will be skin. Answer भी स्किन ही होगा। ठीक, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर 1। इसके बाद आगे देखते हैं हम नेक्स्ट, आगे देखते हैं next question, question number, question number 159। Question number 159, what is incorrect for red muscles?
Incorrect for red muscles. बच्चों लोकोमोशन एंड मूवमेंट वाले चैप्टर में जहां स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी यानी कि मसल कॉन्ट्रैक्शन मैकेनिज्म कंप्लीट होता है, उसके अगले पैराग्राफ में ही रेड मसल्स और व्हाइट मसल्स के बीच में कंपैरिजन दिया हुआ है, उसी के बेसिस पर यह सवाल बनाया गया है। What is incorrect for red muscle? Red muscle के लिए क्या गलत है दिया हुआ जो भी है उसमें। High myoglobin, it is correct. High myoglobin, red muscles में मायोग्लोबिन का अमाउंट ज्यादा होता है, व्हाइट मसल में बहुत कम होता है। Contains more number of mitochondria, ये मोर माइटोकॉन्ड्रिया, ये भी सही है। रेड मसल्स में माइटोकॉन्ड्रिया का नंबर ज्यादा होता है और व्हाइट मसल्स में माइटोकॉन्ड्रिया का नंबर कम होता है। Red muscles are aerobic muscles, ये भी सही है, एरोबिक मसल्स कहलाते हैं, रेड मसल्स को ही एरोबिक मसल्स भी कहा जाता है। ठीक है, यहां पे मायोग्लोबिन के साथ ऑक्सीजन जो है कंबाइंड होती है, ऑक्सी मायोग्लोबिन स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन होता है, कॉम्प्लेक्स ऑफ फॉर्मेशन होता है, तो एरोबिक मसल्स है। इसके बाद मोर सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम, बच्चों ये रेड मसल्स में सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम मोर नहीं होता बल्कि लेस होता है। Less sarcoplasmic reticulum, more sarcoplasmic reticulum white muscles का फीचर है। तो इस हिसाब से जो इनकरेक्ट है रेड मसल के लिए, that is more sarcoplasmic reticulum, और यही इसका आंसर होगा। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर, फोर्थ ऑप्शन जो है इसका आंसर है। हम आगे बढ़ते हैं इसी सिलसिले में क्वेश्चन नंबर 160। अब 160 देखिए, ये डिसऑर्डर से है, ये भी लोकोमोशन मूवमेंट से ही क्वेश्चन लिया गया है। आप देखिए यहां पे क्या दिया हुआ है, auto immune disorder affecting neuromuscular junctions leading to fatigue, weakening and paralysis of muscles is known as autoimmune disorder. एक तरह का ऑटोइम्यून डिसऑर्डर है जिसमें कि न्यूरोमस्कुलर जंक्शन जो है डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, जिसकी वजह से प्रॉपर मसल कॉन्ट्रैक्शन नहीं होता, जिसकी वजह से हमें क्या समझ में आता है, मसल्स जो है वो फैटीग शो करते हैं, वीकनेस शो करते हैं, वीक हो पड़ जाते हैं, और मसल्स की पैरालिसिस भी हमें देखने को मिलती है, यानी कि मसल्स अपना काम करना बंद कर देते हैं। ये किसमें, ये कौन सी कंडीशन है, कौन सा डिसऑर्डर है जिसमें कि ये कंडीशन देखने को मिलती है, जो कि एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर भी है। मस्कुलर डिस्ट्रॉफी, जी नहीं, मस्कुलर डिस्ट्रॉफी जो है ये इस तरह का डिसऑर्डर नहीं है। गाउट, गाउट जो है it is an inflammation of joints. Arthritis, arthritis ये जो है, गाउट जो है इन्फ्लेमेशन ऑफ जॉइंट्स है, जहां पे कि यूरिक एसिड का, यूरिक एसिड क्रिस्टल्स का डिपोजिशन हो जाता है, यूरिक एसिड क्रिस्टल्स के डिपोजिशन से वहां पे इन्फ्लेमेशन हो जाती है। आर्थराइटिस हम प्रॉपरली एक सिंपल वे में कहते हैं, आइटिस मतलब inflammation, arthros means joint, arthritis it is a inflammation of joint.
वो किसी भी वजह से हो सकता है, लेकिन इसे हम इन्फ्लेमेशन ऑफ जॉइंट कहते हैं। गाउट में एक पर्टिकुलर कंडीशन डेवलप होती है, that is inflammation occur due to the deposition of uric acid crystals. ठीक, myasthenia gravis, myasthenia gravis is the autoimmune disorder. ध्यान रखिए मस्कुलर डिस्ट्रॉफी भी जो है it causes weakening of the muscles, but it is not an autoimmune disorder. जबकि मायस्थीनिया ग्रेविस जो है this is the autoimmune disorder जिसकी वजह से न्यूरोमस्कुलर जंक्शन जो है वो डैमेज हो जाते हैं, जिसकी वजह से मसल फैटीग या वीकनिंग ऑफ मसल्स या पैरालिसिस ऑफ मसल्स देखने को मिलता है। So the correct answer will be option number 4। एक चीज ध्यान रखना बच्चों, जितने भी डिसऑर्डर्स दिए हैं फिजियोलॉजी के चैप्टर्स में उन सभी को बहुत ध्यान से पढ़ के जाइएगा, या तो मैच the column में या इस तरह के, अ, क्वेश्चंस बना के फ्रेम करके जो है वो आपको एग्जाम में पूछे जाने की संभावना सबसे ज्यादा है। ठीक है, इसके बाद, अ, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, question number, question number 161, question number 161, peripheral neural system comprises. बच्चों बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। शुरुआत में ही जो नर्वस कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन जहां पे दिया है, जहां से शुरुआत हो रही है, वहीं पर जो है इसको समझाया गया है। Central nervous system, peripheral nervous system या central neural system, peripheral neural system, और वहीं पर जो है ऑटोनॉमिक न्यूरल सिस्टम को भी एग्जाम्पल वहां पे एक्सप्लेन किया गया है। देखिए जो पेरिफेरल न्यूरल सिस्टम है, इनिशियली हम उसको डिवाइड करते हैं सोमेटिक न्यूरल सिस्टम और ऑटोनॉमिक न्यूरल सिस्टम। ठीक, ये दोनों तो है ही। इसके साथ साथ जो विसरल नर्वस सिस्टम है उसको भी हम इसके अंदर इंक्लूड करते हैं। ये जो है इस हिसाब से हम देखें तो पेरिफेरल न्यूरल सिस्टम में तीनों इंक्लूड किए जाते हैं, सोमेटिक न्यूरल सिस्टम, ऑटोनॉमिक भी और विसरल न्यूरल सिस्टम या नर्वस सिस्टम हम बोल सकते हैं। तो इस तरह से इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑल ऑफ द अबव, यानी कि 1 2 3 तीनों ही इसमें इंक्लूड किए जाते हैं। आंसर होगा 4। इसके बाद नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 162, क्वेश्चन नंबर 162, क्वेश्चन नंबर 162 क्या कहता है? An increase in blood flow to the atria of the heart can cause release of, यानी कि जो अगर आ, जो एट्रिया यानी कि ऑरिकल्स, हार्ट के जो ऑरिकल्स है, अगर उसमें ब्लड फ्लो बढ़ जाता है तो फिर आ, ऐसा कौन सा फैक्टर है जो कि रिलीज होता है जिससे कि बढ़े हुए ब्लड फ्लो को नॉर्मलाइज किया जा सके। हम इसमें देखते हैं ऑप्शन में रेनिन, एल्डोस्टेरॉन, एडीएच और एट्रियल नैट्रीयूरेटिक फैक्टर। देखो बच्चों, रेनिन जो है, this factor is associated with the RAS mechanism.
एक्सक्रीटरी सिस्टम में जब हम किडनी रेगुलेशन, किडनी फंक्शंस की बात करते हैं, ठीक, किडनी के रेगुलेशन की बात करते हैं, ठीक, रेनिन और रेनिन रास मैकेनिज्म है क्या? रेनिन एंजियोटेंसिन एल्डोस्टेरॉन सिस्टम या रेनिन एल्डोस्टेरॉन मैकेनिज्म जो है, यानी कि एल्डोस्टेरॉन भी रिलीज होता है इसी सिस्टम में। और रेनिन क्यों रिलीज होता है बच्चों? इसका सीधा सा इंपैक्ट जो है वो आता है कि जीएफआर रिड्यूस हो जाता है। जीएफआर क्यों रिड्यूस होता है? क्योंकि ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन प्रेशर रिड्यूस होता है। ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन प्रेशर रिड्यूस क्यों होता है? क्योंकि ब्लड प्रेशर रिड्यूस हो जाता है। ब्लड प्रेशर रिड्यूस क्यों होता है? क्योंकि ब्लड वॉल्यूम कम हो जाता है। ब्लड वॉल्यूम कम क्यों होता है? क्योंकि रीनल ट्यूब्यूल्स से रीएब्जॉर्प्शन कम हो जाता है, और रीएब्जॉर्प्शन कम हो जाता है जो जिसके जो कि किसकी वजह से हो रहा है? जीएफआर की वजह से। तो इसको बढ़ाने के लिए, यानी कि ब्लड वॉल्यूम को बढ़ाने के लिए, ब्लड प्रेशर को बढ़ाने के लिए, जीएफपी को बढ़ाने के लिए, जीएफआर को बढ़ाने के लिए, रीएब्जॉर्प्शन को बढ़ाने के लिए रेनिन रिलीज होता है। रेनिन जो है आगे एंजियोटेंसिनोजन को एक्टिवेट करता है, जिससे अल्टीमेटली एंजियोटेंसिन 2 का फॉर्मेशन होता है। एंजियोटेंसिन 2 एड्रिनल ग्लैंड पे एक्ट करता है, जहां से एल्डोस्टेरॉन रिलीज होता है। एल्डोस्टेरॉन जो है लेटर रीनल ट्यूब्यूल्स पार्ट से सोडियम आयंस के रीएब्जॉर्प्शन को बढ़ाता है, जिसके पीछे पीछे वाटर मूव करता है, और इस तरह से ब्लड ऑस्मोलैरिटी बढ़ती है, और फिर उसके बाद जो है वाटर मूव करता है ऑस्मोटिक ग्रेडियंट क्रिएट होने से, जिसकी वजह से जो है ब्लड वॉल्यूम बढ़ता है, ब्लड प्रेशर बढ़ता है। और ये जब ब्लड प्रेशर बढ़ेगा तो obviously blood flow into the atria will increase. लेकिन अगर ब्लड फ्लो बढ़ता है एट्रिया में हार्ट के, तो फिर एक अलग फैक्टर रिलीज होता है उसको नॉर्मलाइज करने के लिए, and that is atrial natriuretic factor, या जिसको हम एएनएफ कहते हैं, एएनएफ। तो इसका आंसर 4 होगा। जो रिएक्शन, जो एक्टिविटी रेनिन एल्डोस्टेरोन की देखने को मिलती है, वही बात हमें एडीएच के साथ भी देखने को मिलती है। एडीएच भी ब्लड वॉल्यूम बढ़ाता है, ब्लड प्रेशर बढ़ाएगा, ऑब्वियसली ब्लड प्रेशर बढ़ेगा, ब्लड वॉल्यूम बढ़ेगा, there will be an increase in the blood flow to the atria of the heart. तो ये तीनों तो काम नहीं करेंगे, ये तीनों तो तब रिलीज नहीं होंगे जब ब्लड फ्लो बढ़ रहा है, बल्कि ब्लड फ्लो को नॉर्मलाइज करने के लिए हम जो है क्या करते हैं, एएनएफ, हमारा जो हार्ट है, हमारे जो एट्रियल वॉल्स हैं, ऑरिकुलर वॉल्स हैं, वो एक फैक्टर रिलीज करना शुरू करते हैं जिसे एएनएफ कहते हैं। और एएनएफ जो है it is antagonistic to RAAS, वो रास मैकेनिज्म को इनहिबिट करने का काम करता है। और इस तरह से जो इंक्रीज ब्लड फ्लो है एट्रिया में उसको वापस नॉर्मलाइज करने का काम करता है। तो इसका आंसर होगा आंसर 4।
अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है the role, question number 163, the role of oxygen in the regulation of respiratory rhythm is. बच्चों बहुत सिंपल क्वेश्चन है। जब हम रेगुलेशन की बात करते हैं ब्रीदिंग का, रेगुलेशन ऑफ ब्रीदिंग, तो उसमें एक लास्ट, अ, स्टेटमेंट दिया हुआ है दैट ऑक्सीजन का जो रोल है वो इनसिग्निफिकेंट होता है। वहां पे मेन जो रोल है वो partial pressure of carbon dioxide और एच आयन कंसंट्रेशन का होता है। तो इसका आंसर होगा answer 2, that is insignificant. Role of oxygen in the regulation of respiratory rhythm is insignificant. Significant किसका है? Partial pressure of carbon dioxide और एच आयन का। जैसे कि chemosensitive area, it is sensitive to the increase in the partial pressure of carbon dioxide and H ion concentration. इसी तरह से जो पेरिफेरल सेंटर है एओर्टा की वॉल में या कैरोटिड आर्टरी की वॉल में जो एओर्टिक बॉडीज या कैरोटिड बॉडीज प्रेजेंट होती हैं, these are also sensitive to partial increase in the partial pressure of carbon dioxide and H ion concentration. जरा सा भी इनके पार्शियल प्रेशर में बढ़ोतरी होती है या जैसे भी जरा सा भी एच आयन कंसंट्रेशन में बढ़ोतरी होती है तुरंत ही एक्टिवेट हो जाते हैं and they send message to the respiratory rhythm center to increase the rate of breathing. उसको रेगुलेट करने की बात होती है। तो इसका आंसर, आंसर ऑप्शन नंबर 2 होगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, इसके बाद आगे बढ़ते हैं, that is question number 164। Adrenal cortex is composed of three layers, uh, three layer and the sequence of layers from outside to inside is. ये हमें देखना है। पहले एक बार ऑप्शन देख ले रहे हैं, zona glomerulosa, zona fasciculata, zona reticularis, zona reticularis, zona glomerulosa, zona fasciculata, zona fasciculata, zona reticularis, zona glomerulosa, zona fasciculata, zona glomerulosa and zona reticularis. अब देखो इसको, जो एड्रिनल ग्लैंड है बच्चों, एड्रिनल ग्लैंड एक इस तरह का conical shape, pyramidal shape gland होता है और ये किडनी के एंटीरियर सरफेस पर प्रेजेंट होता है, जिसकी वजह से हम इसको सुप्रारीनल ग्लैंड भी कहते हैं। ये दो भागों में बटा होता है, एक पेरिफेरल पार्ट, एक पेरिफेरल पार्ट होता है जिसे हम एड्रिनल कॉर्टेक्स कहते हैं, और एक सेंट्रल पार्ट होता है जिसको हम जो है एड्रिनल मेडुला कहते हैं। तो बच्चों ये तो हो गया एड्रिनल मेडुला, ये तो हो गया एड्रिनल मेडुला, ठीक है। और जो पेरिफेरल पार्ट है जिसे हम एड्रिनल कॉर्टेक्स कहते हैं, वो तीन रीजन्स में डिवाइडेड होता है, तीन रीजन्स में डिवाइडेड होता है। इस तरह से एक रीजन हो गया, फिर उसके बाद दूसरा रीजन और फिर बाद में तीसरा रीजन। ये हो गया पहला, ये हो गया दूसरा और ये हो गया तीसरा। ये जो है तीसरा रीजन है। और सेंटर में यहां पर जो है ये क्या है, एड्रिनल मेडुला। ये आउटर लेयर, ये आउटर लेयर, ये मिडिल लेयर, ये मिडिल लेयर और ये जो है इनर लेयर है, इनर रीजन है, inner region, outer region, middle region और इनर रीजन, तीन रीजन हो गए, आउटर, मिडिल और इनर। बच्चों ये जो आउटर, मिडिल, इनर रीजन जो है इसको अलग-अलग नाम दिया जाता है। जोना यानी कि जोन से मतलब है, रीजन से मतलब है, हम इसको क्या बोलते हैं, इसे इसे कहलाता है जोना ग्लोमेरुलोसा, जोना ग्लोमेरुलोसा। ये कहलाता है जोना फैसिक्यूलेटा, फैसिक्यूलेटा। और इनर मोस्ट रीजन जो है वो कहलाता है जोना रेटिकुलरिस, जोना रेटिकुलरिस। ठीक, तो आउटर टू इनर चले तो आंसर होता है ग्लोमेरुलोसा, फिर फैसिकुलेटा और फिर रेटिकुलरिस। ये और ऑप्शन में देखें तो इसमें ऑप्शन वन में सीक्वेंस जो है करेक्ट दी हुई है, outer to inner, outside to inside, glomerulosa, fasciculata और रेटिकुलरिस। तो आंसर होगा आंसर वन, आंसर वन। ठीक, तो ये आगे बढ़ते हैं अब इसमें question number 165, mark the vitamin present in rhodopsin. Rhodopsin में कौन सी विटामिन प्रेजेंट होती है? देखो बच्चों एक चीज बता दें, कोन सेल्स में आइडोप्सिन और रॉड सेल में रोडोप्सिन प्रेजेंट होता है। ऑप्सिन इज कॉमन फैक्टर। इसके अलावा एक एल्डिहाइड प्रेजेंट होता है रेटिनिन, और रेटिनिन जो है वो बना है रेटिनॉल से। ठीक है, एक होता है aldehyde that is retinene, and retinene it is the derivative, it is provided, it is form from the retinol, retinol और रेटिनॉल है विटामिन ए। रेटिनॉल जो है वो है विटामिन ए। ठीक, तो चाहे आइडोप्सिन हो चाहे रोडोप्सिन हो, जो विटामिन प्रेजेंट होती है वो और कोई नहीं होती, केवल और केवल एक होती है और वो है vitamin A, that is retinol. और इसमें आंसर जाएगा ऑप्शन वन।
ठीक, विटामिन ए, ठीक, इसका आंसर होगा ऑप्शन 1। आगे बढ़ते हैं, question number 166। An acromion process is characteristically found in the skull of frog, sperm of mammals, pelvic girdle of mammals, pectoral girdles of mammals. अब देखिए, पहली बात एक्रोमियन प्रोसेस है क्या बच्चों? हम लोग, अ, अ, पढ़ते हैं कि, अ, जो पेक्टोरल गर्डल है, it is made up of, uh, two bones, total number of bones 4, यानी कि 2 क्लेविकल्स एंड 2 स्कैपुला। और, अ, जो क्या कहते हैं, अ, स्कैपुला है, उसकी जो डॉर्सल सरफेस होती है, यहां पे एक रिज प्रेजेंट होती है जिसे हम स्कैपुलर स्पाइन कहते हैं। ध्यान से सुनिए बच्चों, ऐसा ही बिल्कुल फीचर जो है आपके एनसीईआरटी में दिया हुआ है, स्कैपुलर स्पाइन कहते हैं। ये जो स्कैपुलर स्पाइन है वो यहां पे डॉर्सली इस तरह से प्रेजेंट होती है and it goes to the, uh, this outer upper corner, और यहां पर जाके इस तरह से जो है ये प्रोजेक्टेड रहती है। और जो क्लेविकल है, ये मैं डॉर्सल सरफेस बता रहा हूं मैं, और जो क्लेविकल है मैं इसे डॉटेड लाइन से जो है मेंशन कर रहा हूं, जो क्लेविकल है it goes in this direction and articulates with this process, जो कि यहां पे नॉब लाइक प्रोसेस निकला रहता है। आप अपने कंधे पे भी इसको फील करेंगे, एक पॉइंटेड नॉब लाइक प्रोसेस जो है, जो है यहां पर दिखाई देता है, एलिवेटेड स्ट्रक्चर। इसी को हम बोलते हैं एक्रोमियन प्रोसेस। यही जो है एक्रोमियन प्रोसेस कहलाता है, एक्रोमियन प्रोसेस। और इस प्रोसेस के ठीक नीचे यहां पर जो है स्कैपुला में एक नॉच प्रेजेंट होती है, डिप्रेशन प्रेजेंट होता है, जिसे हम ग्लेनॉइड नॉच कहते हैं, जिसमें कि ह्यूमरस का हेड आर्टिकुलेट करता है। आपने पिछले टेस्ट में एक क्वेश्चन देखा होगा कि ग्लेनॉइड नॉच के ऊपर पूछा था कि ये कौन-कौन फॉर्म करता है, और उसमें आंसर था केवल स्कैपुला, जबकि बहुत सारे बच्चों ने स्कैपुला एंड क्लेविकल दोनों लगाया था। Clavicle do not participate in the formation of the glenoid notch. ध्यान रखिएगा, क्योंकि क्लेविकल ऊपर चला गया और इस प्रोसेस से आर्टिकुलेट करने लग गया और कर जाता है, और इस प्रोसेस, ये जो प्रोसेस है ये जो है मैमेलियन पेक्टोरल गर्डल का फीचर है। तो इसका आंसर होगा pectoral girdle of the mammals. इस तरह का कोई भी प्रोसेस जो है पेल्विक गर्डल ऑफ मैमल्स में प्रेजेंट नहीं होता। बाकी स्कल ऑफ फ्रॉग्स और sperm of whales, uh, uh, sperm of mammals, इनमें भी इस तरह का जो है कोई भी स्ट्रक्चर प्रेजेंट नहीं होता। ठीक, तो ये जो है this is related with the pectoral girdle of the mammals and the correct answer is answer number 4।
इसके बाद अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है question number 188। Which statement is incorrect? Which statement is incorrect with respect to the process of excretion? Which statement is incorrect with respect to the process of excretion? जो एक्सक्रीशन प्रोसेस है या एक्सक्रीशन का जो पूरा सिस्टम है, एक्सक्रीटरी सिस्टम है, उस रेस्पेक्ट में कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है? आप देखें स्टेटमेंट यहां पे, पहला स्टेटमेंट दिया हुआ है sebaceous glands eliminate sterols, hydrocarbons, waxes through the sebum. हमारे बॉडी वॉल में सीबेशियस ग्लैंड्स होते हैं विच आर मॉडिफ, मतलब विच आर ऑयल ग्लैंड्स, और उनका जो सिक्रीशन होता है वो ऑयली सिक्रीशन होता है, सीबम होता है, और उसमें स्टीरोल्स, हाइड्रोकार्बन्स, वैक्सेस जो है एक्सक्रीट होते हैं, रिलीज होते हैं, that is combinedly called as sebum. It is true, तो ये तो सही है, it is correct. Sweat contains small amounts of urea and lactic acid. बच्चों एनसीईआरटी की लाइंस हैं ये दोनों, पहला स्टेटमेंट भी था और ये वाला स्टेटमेंट भी है कि जो स्वेट है it contains small amount of urea and lactic acid. Small amount of urea जो हमारा मेन एक्सक्रीटिव प्रोडक्ट है that is also released along with the sweat gland. Sweat gland के थ्रू जो स्वेट सिक्रीशन करता है, पसीना जो निकलता है, उसमें स्मॉल अमाउंट में यूरिया और लैक्टिक एसिड प्रेजेंट होता है, तो ये स्टेटमेंट भी सही है। तीसरा है lungs remove large amount of carbon dioxide per day. Large amount of carbon dioxide per day, बिल्कुल सही बात है। हमारे लंग्स जो हैं लार्ज अमाउंट में carbon dioxide per day release करते हैं। आप एनसीईआरटी देखेंगे तो वहां पे दिया हुआ है 18 litres of carbon dioxide per day is remove by the lungs. कुछ एनसीईआरटी में अलग-अलग दिया हुआ है, लेकिन ध्यान रखें पर डे की बात करें 18 litres of carbon dioxide is released to outside environment by the lungs, तो ये स्टेटमेंट भी सही है। अब फोर्थ स्टेटमेंट की बात करते हैं, 1 2 3 तो सही हो रहा है, अब हमें जानना क्या है कि इनकरेक्ट कौन सा है। फोर्थ देख लेते हैं, on an average 25 to 30 milligram of urea is excreted out per day. Humans में कितना यूरिया एक्सक्रीट होता है पर डे, ये यहां पे दिया है, डेटा बेस्ड है बच्चों, ध्यान रखना। मिक्चुरेशन वाला पार्ट जहां पे दिया हुआ है एक्सक्रीटरी सिस्टम में, वहां पर कितना अमाउंट ऑफ यूरिया भी पर डे हम एक्सक्रीट आउट करते हैं वो भी दिया हुआ है। अब देखें कितना दिया है यहां पे, on an average 25 to 30 milligram, milligram नहीं, मिलीग्राम नहीं, It is gram, ये ग्राम्स में है, 25 to 30 grams of urea is excreted out per day. तो बच्चों ये तो स्टेटमेंट गलत हो गया और इस तरह से ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, गलत है, और यही हमें आइडेंटिफाई करना था। इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर 4। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 190, बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये। और जब भी मैं क्लास में इसको लेता हूं, मैं बोलता हूं बच्चों इस तरह का एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन पूछा जा सकता है। एनसीईआरटी में डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन वाले चैप्टर में एक फीचर दिया हुआ है चैप्टर के लास्ट में, that is calorific values, gross calorific value and physiological calorific value. यहां पर वही उसी पर बेस्ड क्वेश्चन बना है। If a person takes 20 grams of carbohydrates, 15 grams of proteins and 25 grams of fats in his diet, then what amount of physiological value of calories that person generate after assimilation of this diet? Physiological calorific value तो कब बनेगी? जब assimilation होगा फूड का, बॉडी ऑर्गन्स में, बॉडी टिश्यूज में, वहां पर। अब आपको मालूम होना चाहिए यहां पे कि जो फिजियोलॉजिकल, फिजियोलॉजिकल, फिजियोलॉजिकल कैलोरीफिक वैल्यूज अलग-अलग फूड सबस्ट्रेट की क्या-क्या है। जैसे कि अगर हम कार्ब्स की बात करें तो इट इज 4, ठीक, इट इज 4। प्रोटीन की बात करें, प्रोटीन की बात करें तो इसकी प्रोटीन की भी जो है इट इज 4, और अगर फैट की बात करें तो इट इज 9। 4 किलो कैलोरीज पर ग्राम, ये क्या आता है? 4 kilo calories per gram, 4 kilo calories per gram, 9 kilo calories per gram. अब यहां पे जितना, आ, यहां पे 20 ग्राम्स ऑफ कार्बोहाइड्रेट लिया है, 15 ग्राम्स ऑफ प्रोटीन और 25 ग्राम्स ऑफ फैट, इसी को इससे मल्टीप्लाई कर देना है। इससे ज्यादा और क्या आसान हो सकता है? इसको हम मल्टीप्लाई कर दें 20 से, इसको मल्टीप्लाई कर दें, आ, 15 से, 15 से, और इसको मल्टीप्लाई कर दें 25 से, तो वैल्यू कितनी आ जाएगी? ये आ जाएगी 80, ये आ जाएगा 60, और ये आ जाएगा, आ, ये आ जाएगा, आ, 225, 225, 225, दोनों को ऐड कर देते हैं, 5 है, 6 एंड 3, ये आ जाएगा 365 kilo calories, 365 kilo calories. It is 5, ये जो है ये 5 है, इट इज 5, 365। और ऑप्शन में कहां है 365, ये दिया हुआ है यहां पे, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, आंसर नंबर 2, आंसर 2। तो इस तरह से हमें कैलकुलेट करना है। तो बच्चों ये याद रखना होगा कि ग्रॉस कैलोरिफिक वैल्यू क्या होती है, आपको याद रहना चाहिए। मैं ग्रॉस कैलोरिफिक वैल्यू की बात कर रहा हूं यहां पर। आ, ये जो है कार्बोहाइड्रेट के लिए होती है 4.1, प्रोटीन के लिए होती है 5.65 और फैट के लिए होती है 9.45, जबकि फिजियोलॉजिकल वैल्यू क्या होती है 4, 4 एंड 9। ध्यान रखिएगा इस चीज का। तो ये जो है इस तरह के क्वेश्चंस आपसे पुटअप किए जा सकते हैं and everything is given there in your NCERT. सभी कुछ एनसीईआरटी में दिया हुआ है बच्चों। आज तारीख क्या है, 20, तो हमारे पास कितने दिन है? अगर मैं 7 तारीख को हटा देता हूं मैं, तो ये मान के, मान के चलिए इफेक्टिवली हमारे पास 15 दिन है। एक दिन और मैं कम कर देता हूं, 15 दिन है इफेक्टिव। तो हमें और अच्छे से पढ़ना चाहिए एनसीईआरटी को, और अच्छे बारीकी से एक रीडिंग लगाते रहो, कोशिश करो दो या कम से कम दो या तीन रिवीजन जो है एनसीईआरटी के, बायो की एनसीईआरटी के आप लगा लें, जिससे कि एटलीस्ट जो भी एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन होगा उनको आप 100% विद फुल कॉन्फिडेंस आप जो है करेक्ट करके आएंगे। उम्मीद है कि आप अपने पढ़ाई की इंटेंसिटी को और बढ़ाएंगे और मजबूती लाएंगे, और जहां कहीं आपकी गलतियां हो रही हैं उनको एनालाइज करते हुए अगली बार दोहराने की जो है कोशिश नहीं करेंगे, कोशिश करेंगे कि अगली बार वो रिपीट ना हो। Question number 191, choose the incorrect match. Incorrect match को चूज करना है। क्वेश्चन नंबर, ऑप्शन नंबर 1 है inspiratory capacity TV plus IRV, expiratory capacity TV plus ERV, functional residual capacity IRV plus RV, total lung capacity RV ERV TV IRV. इसमें इनकरेक्ट मैच हमें चूज करना है। Inspiratory capacity IRV plus TV होता है, सही है। Expiratory capacity TV plus ERV होता है। Total lung capacity ERV TV IRV plus RV होता है। लेकिन जो फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी है, जिस एफआरसी जिसको हम बोलते हैं, एफआरसी जो है it is ERV plus RV, ERV plus RV.
ठीक है, तो ERV plus RV, fine, ERV plus RV होता है। और इस तरह से हम क्या देख रहे हैं, यहां पे आईआरवी दिया हुआ है ईआरवी की जगह पे, तो यही इनकरेक्ट होगा। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर 3। ठीक है, ऑप्शन नंबर 3। तो बच्चों ये क्वेश्चन है और this is the last question आज के डिस्कशन का।
हाँ जी बेटा, शुरू करते हैं कुछ सेल बायोलॉजी ह्यूमन हेल्थ के क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 177 क्या दिया है? When a cell does not divide, जब सेल में डिवीजन नहीं हो रहा है तो वो कह रहा है इट एंटर्स। याद कीजिए पूरे सेल साइकिल को हमने दो हिस्सों में बांटा था, एक इंटरफेज था और दूसरा एम फेज था। तो इंटरफेज में जी वन होता है, एस होता है, जी टू होता है। तो अगर सेल डिवाइड नहीं कर रहा है मतलब वो सेल जी वन से बाहर हो गया है, वो जी नॉट में चला गया है, वो क्योसेंट स्टेज में चला गया है। तो जब सेल में डिवीजन नहीं हो रहा है तो कहाँ पे एंटर कर जाता है? क्योसेंट स्टेज में वो एंटर कर जाता है, क्योंकि वो जी वन से बाहर हो चुका है। तो जी वन होगा, एस होगा और जी टू होगा, ये तो क्या होता है? इंटरफेज होता है ना, लेकिन वो तो उससे बाहर हो गया है। तो आंसर इज सेकंड जाएगा ना यहाँ पे, क्योंकि फर्स्ट ऑप्शन जी वन दिया है और यहाँ पे थर्ड ऑप्शन एस फेज दिया है, फिर जी टू दिया है। तो जी वन एस जी टू ये तो इंटरफेज होगा, तो बाहर हो गया है मतलब वो जी नॉट में चला गया है। तो answer is third one only B. Next question लेकर चलते हैं बेटे, question number 178, which of the following plastid stores protein? Plastid cell organelle है और प्लास्टिड्स क्या कर रहे हैं? प्लास्टिड तीन तरह के प्लास्टिड, आपने कहा क्लोरोप्लास्ट है, आपने कहा ल्यूकोप्लास्ट है, आपने कहा क्रोमोप्लास्ट है। तो जो ल्यूकोप्लास्ट है उनमें कोई भी पिगमेंट नहीं होगा, तो फूड को स्टोर कर रहा है। तो फूड प्रोटीन हो सकता है, लिपिड या ऑयल हो सकता है, कार्बोहाइड्रेट यानी स्टार्च हो सकता है। तो वो पूछा है प्रोटीन को जो स्टोर कर रहा है, तो जो प्रोटीन को स्टोर कर रहा है उसको आप लोग क्या बोलते हो? उसको आप लोग एल्यूरोप्लास्ट बोल रहे हैं, प्रोटीनोप्लास्ट बोल रहे हैं। कि जो एमाइलो होते हैं, एमाइलम कहते हैं स्टार्च को, तो ये तो स्टार्च को स्टोर करेगा ना, ध्यान होना चाहिए। इलायोप्लास्ट जो होता है बेटे वो ऑयल्स या फैट्स को स्टोर कर रहा है। कुछ याद आ रहा है आप लोगों को? और जो क्रोमोप्लास्ट होते हैं उनके अंदर क्या होगा? क्रोमा यानी वो कलर देने लग रहे हैं, फ्लावर्स को कलर दे रहे हैं, फ्रूट्स को कलर दे रहे हैं। तो प्रोटीन स्टोरिंग जो होंगे वो क्या होंगे? एल्यूरोप्लास्ट। तो 178 आंसर इज थर्ड वन हो गया है। Next question, question number 179, in which of the following given chromosome centromere present at the center?
तो सेंट्रोमियर की पोजीशन के बेस पे कि वो सेंट्रोमियर है कहाँ, क्रोमोसोम्स के फोर टाइप्स हो गए। अगर वो सेंट्रोमियर बिल्कुल मिडल में होगा तो दोनों आर्म्स का लेंथ इक्वल हो गया है, आप इन क्रोमोसोम को मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम कहेंगे। तो क्वेश्चन तो सिर्फ यही पूछा इसने कि वो कौन सा क्रोमोसोम है जिसके अंदर आपको सेंट्रोमियर बिल्कुल सेंटर में देखने को मिलेगा, मिडल में देखने को मिलेगा। तो आंसर तो हमारा आ गया मेटासेंट्रिक यानी फर्स्ट वन। तो ध्यान रखिएगा जो सब मेटासेंट्रिक होता है वो कैसे होते हैं, एल शेप्ड होते हैं, slightly away from the middle होता है। तो सेकंड नंबर ये दे रखा है। और एक्रोसेंट्रिक होगा उसमें क्या होगा, जस्ट बिलो द टिप होगा, तो वो जे शेप्ड हो जाएगा। क्या हो जाएगा, जे शेप्ड हो जाएगा। और जो टीलोसेंट्रिक होते हैं उनमें सेंटर में बिल्कुल टिप पे होता है, एंड पे होता है, तो सिंगल आर्म ही आपको देखने को मिलेगा। तो ये कैसा हो गया, आई शेप्ड हो गया है। हमारे पास क्वेश्चन है कि सेंटर में कहाँ होगा, तो सेंटर में कहाँ होगा, मेटासेंट्रिक। तो answer is first one. Next question लेकर चलते हैं बेटे, 180, 180 number. How many centrioles are associated with a centromere? नहीं नहीं, सेंट्रोसोम दिया है, बस यही कंफ्यूजन है ना। सेंट्रोमियर जो है ना वो क्रोमोसोम में होता है, वो क्रोमोसोम का एक स्ट्रक्चर हो गया सेंट्रोमियर। ये सेंट्रियोल और सेंट्रोसोम की बात है। अगर आप ये एनिमल सेल की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे ये न्यूक्लियस है एनिमल सेल के रेस्पेक्ट में। अगर आप थोड़ा सा रिकॉल करके देखिए तो अगर आप एनिमल सेल की बात करें तो ये न्यूक्लियस है, और न्यूक्लियस की विसिनिटी में ये जो रीजन दिख रहा है इसको आप सेंट्रोसोम कहते हैं। तो सेंट्रोसोम एक रीजन हो गया है ना, और इस सेंट्रोसोम में ये जो रोड लाइक स्ट्रक्चर्स आपको दिखते हैं इनको सेंट्रियोल्स बोलते हैं, and both are perpendicular to each other, दोनों एक दूसरे के राइट एंगल पे होते हैं। तो एक सेंट्रोसोम में कितने होंगे, कितने सेंट्रियोल्स होंगे, उसमें दो सेंट्रियोल होते हैं। तो आंसर इज थर्ड वन, बोले तो दो सेंट्रियोल्स वहां पर मौजूद है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेकर चलते हैं बेटे, क्वेश्चन नंबर 181, 181, which of the following, which of the given are the formed by the processing of packaging in Golgi apparatus। याद करो यार जो भी बना रहा है, रफियार हो या स्मूथ यार हो, यार जो भी बनाता है वो रॉ मटेरियल छोटी छोटी वेसाइकल्स के फॉर्म में गोल्जी के पास पहुंचता है, और गोल्जी उस रॉ मटेरियल को रिसीव करता है, उसे मॉडिफाई करता है, उसको पैक करता है, देन उसको सिक्रीट कर देता है। कुछ याद आ रहा है आप लोगों को? तो पहले मटेरियल को मॉडिफाई किया जाएगा, फिर पैक किया जाएगा, देन उसको सिक्रेट किया जाएगा। अल्फाबेट्स का यही सीक्वेंस होता है, पहले एम आता है, फिर पी आता है, फिर एस आता है। मम्मी पापा सुपर, कुछ याद आया आप लोगों को? तो यही सीक्वेंस चलता है। मतलब अगर लाइसोसोम भी बनना है ना बेटे, तो लाइसोसोम के लिए हाइड्रोलाइटिक एंजाइम ईआर से ही बन रहे हैं, फिर वो रॉ मटेरियल गोल्जी के पास पहुंचेगा और सिट साइज से वो क्या करेगा, सिस यानी फॉर्मिंग फेस है ना, तो वो उसको रिसीव कर रहा है, ये कॉन्वेक्स होता है। और वो जो साइड होता है वो मैच्योरिंग हो गया है, है ना, तो मैच्योरिंग वाला जो होगा वहां से वो उसको रिलीज कर रहा है, सिक्रेट कर रहा है। तो पहले मॉडिफाई किया, फिर पैक किया, फिर सिक्रेट किया।
तो अगर लाइसोसोम भी बनना है तो इसके अंदर जो हाइड्रोलाइटिक एंजाइम है वो ईआर ही बना रहा है। फिर वहां पे उसकी पैकेजिंग, तो पैकेजिंग जो हो रही है वो कहाँ हो रही है, वो गोल्जी में हो रही है। लेके तो जो प्रोसेस ईआर शुरू करता है गोल्जी कंप्लीट कर देता है। Glycosylation starts in ER but that is completed in Golgi. तो आंसर इज फर्स्ट वन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेके चलते हैं बेटा, क्वेश्चन नंबर 196। याद करो मैंने जब भी आपको कहा है कि सी वैल्यू और एन वैल्यू कैसे कैलकुलेट करेंगे, मतलब मैंने कहा है डीएनए के अमाउंट को सी से डिनोट करते हैं और क्रोमोसोम नंबर को आप लोग एन से डिनोट करते हैं। तो दो ही चीजें याद रखनी है बेटे, एक तो एस फेज में डीएनए का अमाउंट डबल होता है और दूसरा जब भी जब भी जब भी क्या होगा, सेंट्रोमियर स्प्लिट होगा, क्रोमोसोम्स का नंबर डबल हो जाएगा। और सेंट्रोमियर कब स्प्लिट होता है, माइटोटिक एनाफेज में या मियोटिक एनाफेज सेकेंड में होता है। तो ग्राफ दे रखा है, मुझे पता है कि आप सब बच्चों ने आराम से सॉल्व किया होगा। तो इनिशियली अगर टू सी है ना, तो इनिशियली अगर टू सी दे रखा है, मान लीजिए जी वन फेज है, तो एस फेज में जैसे ही सेल आती है, एस फेज में डीएनए का अमाउंट क्या होता है, डबल हो जाता है, और फिर उसके बाद में जी टू में उतना ही रहेगा, और मियोसिस वन हो गया तो फिर क्या हो जाएगा, अमाउंट क्या हो जाएगा, हाफ हो जाएगा वहां पे लेके। कुछ याद आ रहा है आपको लेकर। फिर उसके बाद में मियोसिस टू कंप्लीट हो गया है। कैलकुलेशन करना मैंने दिखाया है तो और बच्चे ने इसको बड़ी आराम से सेलेक्ट कर लिया होगा, इस क्वेश्चन को सभी ने सही किया होगा। तो answer is second one. Next question लेके चलते हैं बेटा, क्वेश्चन नंबर 197, द साइटोस्केलेटन। तो जब भी साइटोस्केलेटन की बात आए आपके दिल और दिमाग में क्या चलना चाहिए, एक तो माइक्रोट्यूब्यूल चलना चाहिए जिनका डायमीटर सबसे ज्यादा है, और दूसरा माइक्रोफिलामेंट चलने चाहिए जिनका डायमीटर सबसे कम होगा। कुछ याद आ रहा है? और जिनका डायमीटर इन दोनों के बीच में आएगा वो इंटरमीडिएट फिलामेंट्स हैं। तीन कंपोनेंट्स हैं, और जो ये साइटोस्केलेटन जो कंपोनेंट्स हैं ये यूकैरियोट्स का फीचर है, प्रोकैरियोट्स का फीचर नहीं है। तो क्या कर रहे हैं, सेल की शेप को मेंटेन कर रहे हैं, मोटिलिटी में हेल्प कर रहे हैं। कुछ फंक्शन अगर आपको याद आ रहा है, सेल की शेप को ये मेंटेन करता है, ठीक है, बिल्कुल सही है। मैकेनिकल सपोर्ट दे रहा है, बिल्कुल ठीक है। मोटिलिटी में हेल्प करता है, ठीक है। लेकिन उसने पूछा कि क्या नहीं हो रहा है और क्या नहीं हो रहा है, मतलब एरोबिक रेस्पिरेशन। तो ये तो क्या हो गया, एरोबिक रेस्पिरेशन तो कहाँ पर हो रहा है, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर चल रहा है। तो आंसर इस क्या हो गया, थर्ड वन हो गया है 197 का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेकर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 198, which of the following statements with respect to chloroplast is incorrect. Chloroplast के रेस्पेक्ट में दे रखे हैं, तो क्लोरोप्लास्ट क्या करता है, पहला दे रखा है ये स्टार्च को स्टोर करता है, ठीक, आपने पूरा फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस पढ़ा होगा, फूड बन ही तो यही रहा है ना, आपने लाइट और डार्क रिएक्शन भी तो पढ़ी होंगी, तो ठीक है, ये तो सही है।
परफॉर्म्स फोटोसिंथेसिस, ठीक है, फोटोसिंथेसिस तो हो ही रहा है। It contains 70 S ribosome, mitochondria हो या क्लोरोप्लास्ट, इनमें 70 एस टाइप के राइबोसोम्स होते हैं, तो ये भी सही है। और याद करो जो क्लोरोप्लास्ट जो होता है बेटे, उसकी जो आउटर मेम्ब्रेन जो होती है, उसकी आउटर मेम्ब्रेन में पोरिन्स होती है। क्या होती है? पोरिन्स। माइटोकॉन्ड्रिया हो या क्लोरोप्लास्ट हो, इनके आउटर मेम्ब्रेन में पोरिन्स होगा, and because of porins outer membrane जो होती है that is more permeable than inner membrane. तो इसने लिखा आउटर मेम्ब्रेन लेस परमिएबल, नहीं नहीं, ये तो गलत हो गया। पोरिन्स के कारण तो आउटर मेम्ब्रेन की परमिएबिलिटी क्या होती है बेटे, ज्यादा होती है, तो ये तो गलत हो गया है। तो answer is third one. Next question लेकर चलते हैं, question number 174, which of the following drug causes alternation of thoughts. याद करो भांग है, गांजा है, चरस है, हशीश है, मैरिजुआना है, और भी प्लांट है जिनमें हेलुसिनोजेनिक प्रॉपर्टी होती है, विजन प्रोड्यूसिंग ड्रग्स जो रहती है, एट्रोपा है, धतूरा है, है ना, ये सब कुछ हेलुसिनोजेनिक प्रॉपर्टी रख रहे हैं। तो थॉट्स को चेंज कर दिया, फीलिंग को चेंज कर दिया, परसेप्शन को चेंज कर दिया है विदाउट एनी एक्चुअल कॉज। तो क्या करेगा, बता दिया मैंने आप लोगों को लेके, आपके सामने है मैरिजुआना, इसका क्या हो गया, आंसर हो गया है। कैनेबिस सटाइवा प्लांट आपको याद आ रहा है, जिसको सिंपली आप लोग भांग का पौधा बोल देते हो। तो भांग, गांजा, चरस, हशीश, मैरिजुआना, ये सब कुछ उसी से मिल रहा है। ये हेलुसिनेशन कॉज कर देता है, मति भ्रमित हो जाती है लेके। तो answer is second one. Next question लेकर चलते हैं, question number 175। All of the following options are associated with detection of cancer. Cancer को डिटेक्ट कर रहे हैं, टेक्निक्स आपको बता रखे हैं। आप बोन मैरो टेस्ट कर रहे हैं, आप ब्लड एग्जामिनेशन, ब्लड टेस्ट कर रहे हैं, आप लोग क्या कर रहे हैं, बायोप्सी कर रहे हैं। इंटरनल ऑर्गन में अगर कोई कैंसर हो जाता है, आप एक्सरे इमेजिंग करते हैं, सीटी स्कैन करते हैं, एमआरआई करते हैं। कैंसर डिटेक्शन की ये टेक्निक है। आजकल हमने कहा था मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज का भी यूज करते हैं आप कैंसर को डिटेक्ट करने के लिए, सारी टेक्निक्स। तो कौन सी टेक्निक यूज नहीं हो रही है? आंसर आपके सामने है, रेडियोथेरेपी। थेरेपी तो ट्रीटमेंट हो गया ना, यहाँ तो डिटेक्शन किया। अरे डिटेक्ट करेंगे तभी तो ट्रीट करेंगे ना, डिटेक्शन और डायग्नोसिस होगा फिर ट्रीटमेंट होगा। तो कौन सा यूज नहीं हो रहा है डिटेक्शन में, कौन सा? रेडियोथेरेपी, क्योंकि रेडियोथेरेपी जो होता है वो क्या होता है, वो ट्रीटमेंट का तरीका हो गया है। तो याद करो जब भी रेडिएशन बॉडी पर डाल रहा है तो उन रेडिएशन के लिए जो मोस्ट सेंसिटिव टिश्यू होता है वो बोन मैरो होता है, और लीस्ट सेंसिटिव कौन होता है, कौन होता है बताइए, कौन होता है लीस्ट सेंसिटिव? नर्वस टिश्यू होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेके चलते हैं 176। एसिटाइलेशन ऑफ मॉर्फिन। याद करो एक प्लांट होता है पेपेवर सोमनीफेरम, इस प्लांट का जो ड्राई लेटेक्स है उससे आपको मॉर्फिन मिलता है, और जब मॉर्फिन का आप एसिटाइलेशन करेंगे तो आपको हेरोइन मिलेगा। तो एसिटाइलेशन ऑफ मॉर्फिन, मॉर्फिन के एसिटाइलेशन से क्या मिलेगा? हेरोइन मिल जाएगा, जैसे डाई एसिटाइल मॉर्फिन भी आप बोलते हैं। कुछ याद आ रहा है हेरोइन को? और हेरोइन को एनसीईआरटी का कॉमनली आप लोग स्मैक भी बोलते हैं, है ना, ध्यान रखिएगा, 7 मई को कमाल करना है। तो आंसर क्या हो गया? First one. Question number 195, choose the odd one out.
है ना, जो मिसमैच हो रहा है। ऑटो इम्यून डिजीज, ठीक है ना, रूमेटॉइड आर्थराइटिस एक ही तो एग्जांपल दे रखा है, ये ऑटो इम्यून डिजीज है, तो सही है ये तो। सीएमआई दो तरह का इम्यून रेस्पॉन्स होता है, एक सीएमआई होता है, एक एएमआई होता है। सेल मेडिएटेड हो गया, दूसरा एंटीबॉडी मेडिएटेड हो गया है। और जो एंटीबॉडी मेडिएटेड है उसमें बी सेल का रोल है, सीएमआई में किसका रोल होता है, टी सेल का। तो ग्राफ्ट रिजेक्शन में मेन रोल इनका ही होता है, तो ये भी सही है, ये भी सही है, मैं सही मैच हो रखा है। प्राइमरी इम्यून रेस्पॉन्स, दो तरह का इम्यून रेस्पॉन्स होता है। पहली बार कोई पैथोजन आ रहा है, बॉडी उसके लिए प्राइमरी इम्यून रेस्पॉन्स दे रहा है, और फ्यूचर में जब सेम पैथोजन आ रहा है, subsequent exposure of same pathogen, तो बॉडी इसके लिए फ्यूचर में सेकंड इम्यून रेस्पॉन्स देता है जो हाईली इंटेंसिफाइड होता है, बूस्टर होता है, रैपिड होता है, एन एमनेस्टिक होता है। तो सेकंड इम्यून रेस्पॉन्स होगा वो एन एमनेस्टिक होगा, लेकिन यहाँ तो लिखा है प्राइमरी, ये तो गलत हो गया है, तो ये आंसर हो गया हमारा। चौथा भी चेक कर लेते हैं, फिजियोलॉजिकल बैरियर, जो भी सिक्रीशंस होते हैं बेटे वो फिजियोलॉजिकल बैरियर में आते हैं, चाहे वो सलाइवा की बात करें, चाहे वो टीयर्स की बात करें या एसिड इन स्टोमक, ये फिजियोलॉजिकल बैरियर है। तो आंसर तो हमारे पास में आ गया थर्ड वन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेकर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 167, Which one of the following is a matching pair of body feature and animal processing aid? याद कीजिए ये थोड़ा एनिमल किंगडम का क्वेश्चन है, अगर आपको एनिमल डाइवर्सिटी याद आ रहा हो तो। कुछ याद आया आप लोगों को लेकर? वेंट्रल हार्ट और डोर्सल हार्ट अगर आपको याद आ रहा हो तो, ये एनसीईआरटी का ही एक वो है, लेके एनसीईआरटी ने एक टेबल दे रखा है, अगर आपको याद आ रहा हो तो। इधर कॉर्डेट्स दिया है और इधर नॉन कॉर्डेट दिया है। तो कॉर्डेट में नोटोकॉर्ड होगा और सेंट्रल नर्वस सिस्टम जो होता है वो डोर्सल साइड पे होता है और वो होलो होता है और वो सिंगल होता है। और जो कॉर्डेट्स हैं उनके अंदर फेरिंजियल जो गिल स्लिट्स भी देखने को आपको मिल रही हैं। हमारा हार्ट, हम कॉर्डेट हैं तो वेंट्रल हार्ट देखने को मिलेगा ना, और पोस्ट एनल टेल भी देखने को मिलेगा। तो हर बच्चे ने इसको सॉल्व कर लिया होगा मेरे ख्याल से बहुत आसानी से लेकर। तो ये दे रहा है कि यहाँ पर वेंट्रल हार्ट, तो वेंट्रल हार्ट बताइए जरा किसका फीचर है, कॉर्डेट का या नॉन कॉर्डेट का? तो क्या पूछा इसने, सही सही मैच कौन सा है? तो ये तो कॉर्डेट का फीचर हुआ ना, तो ये तो क्या हुआ नॉन कॉर्डेट, तो ये वेंट्रल हार्ट नहीं है, क्या होगा यहाँ पे डोर्सल हार्ट, ये तो गलत हो गया। पोस्ट एनल टेल, तो पोस्ट एनल टेल किसका फीचर है बताइए? पोस्ट एनल टेल कॉर्डेट का फीचर है, नॉन कॉर्डेट का नहीं है। तो ऑक्टोपस के अंदर ये post chordate tail, post anal tail देखने को नहीं मिलेगा। लीच नॉन कॉर्डेट है ना, और वहां पर वेंट्रल क्या बोलते हैं साइड पे आपको सेंट्रल नर्वस सिस्टम देखने को मिलेगा, और हमारे अंदर सेंट्रल नर्वस सिस्टम क्या होता है डोर्सल साइड पे, तो ये तो सही हो गया है, तो ये सही ऑप्शन है दोस्तों। फोर्थ भी चेक कर लेते हैं, कैमेलियन बोले तो रेप्टाइल की बात कर रहा है, और फेरिंजियल गिल स्लिट्स वो कह रहा है कि एब्सेंट, अरे एम्ब्रियोनिक लाइफ में तो देखने को मिलेगा ना, तो ये तो क्या हो गया, ये भी गलत हो गया। तो ये का सही कौन सा मैच कर रखा है, तो सही कौन सा मैच है यहाँ पे, सही यहाँ पर ventral central nervous system leech, क्योंकि हमारे अंदर जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम होता है वो होता है डोर्सल साइड पे होता है, ये वेंट्रल साइड है और ये क्या होती है डोर्सल साइड। हमारा हार्ट वेंट्रल हार्ट है, कुछ याद है तो टेबल के बेस पे आप आराम से इसको सही कर देंगे, तो आंसर इज थर्ड वन।
नेक्स्ट क्वेश्चन कॉकरोच के बारे में 168 है ना। चलिए मैंने देखा इनको भी थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। अगर ये डायग्राम आपको याद आ रहा हो तो एनसीईआरटी का डायग्राम ही हमने यहाँ पर रख दिया है बेटा जी। ये कॉकरोच का, मेल कॉकरोच का रिप्रोडक्टिव सिस्टम दिखा रखा है, ये टेस्टिस दिखा रखी है बेटा जी, ये टेस्टिस है, ये टेस्टिस है। और इधर से जो डक्ट निकल कर आ रहा है, ये डक्ट कौन सा होगा, वास डेफरेंस होगा। याद करो ये जो ग्लैंड है फैलिक ग्लैंड दिखा रखा है, तो यहाँ पे जो लेबलिंग कर रखी है फैलिक ग्लैंड की होगी। किसकी होगी, फैलिक ग्लैंड की यहाँ पर लेबलिंग हो गई है। किसकी लेबलिंग होगी, ये फैलिक ग्लैंड दिखा रखी है। और उसके बाद में ये जो दिखा रखी है फैलिक ग्लैंड के नीचे, यहाँ पे स्मॉल और लॉन्ग ट्यूब्यूल्स, कुछ याद कीजिए, ये मशरूम शेप ग्लैंड यहाँ पर आपको दिखा रखा है, यूट्रिकुलर ग्लैंड है यहाँ पर लेकर, जिसके कंपोनेंट्स होते हैं। फिर उनसे सेमिनल वेसाइकल्स निकलती हैं, फिर उसके बाद में क्या होगा, वास डेफरेंस। ये जो टेस्टिस से आ रहा है ये वास डेफरेंस है, तो जब इधर से स्पर्म्स आ जाएंगे यहाँ पे लेके, तो सेमिनल वेसाइकल में वो स्टोर हो गए हैं, फिर वो इजैकुलेटरी डक्ट से यहाँ से बाहर निकल जाते हैं। तो एनसीईआरटी का ही डायग्राम है, उसी की लेबलिंग है, तो हर एक बच्चे को ये सही करना ही है। तो बताइए किसने सही किया इसको, आंसर इज फर्स्ट वन हो गया है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेकर चलते हैं। तो ये एनिमल हस्बेंड्री, वैसे तो एनिमल डाइवर्सिटी के मिक्स ही क्वेश्चन है, सभी बच्चों ने इसको सही कर दिया होगा। Which one of the following pair is is क्या मिसमैच, मिसमैच ढूंढना है हमको। तो बॉम्बिक्स मोराई याद कीजिए सिल्क वॉर्म है, तो सिल्क ही मिलेगा, ठीक है ना, ये तो सही मैच हो रखा है। पाइला ग्लोबोसा याद कीजिए, पाइला ग्लोबोसा ये क्या है, मोलस्क है। ये कह रहे हैं इसे पर्ल मिल रहा है। अरे पर्ल या मोती ऐसे नहीं मिलते हैं बच्चे, मोती योनियों से मिल रहे हैं। पर्ल ओयस्टर कुछ याद आ रहा है, तो पाइला से नहीं मिल रहा है। एपिस अगर आपको याद हो तो हनी भी, तो इसे हनी मिल रहा है, ये तो सही है दोस्तों लेकर। और लेसीफर आपको जानते हैं लेक इंसेक्ट है, तो ये भी सही है। तो मिसमैच कौन सा हो गया, आंसर इज सेकंड वन दोस्तों। चलिए देखते हैं आगे कुछ है क्या। तो ये डिस्कशन कंप्लीट हो गया बेटे, थैंक यू।
हेलो बच्चों, क्वेश्चन नंबर 182 देखेंगे। Convergent evolution of two species is associated with analogous organ. Hindi वाले बच्चे भी देखें, दो जातियों का अभिसारी उद्विकास निम्न में से किससे संबंधित है? एनालोगस समवर्ती अंग, ठीक है, कॉमन एंसेस्ट्री समान पूर्वजता, होमोलोगस ऑर्गन समजात अंग, भिन्न आवास डिफरेंट हैबिटेट। ठीक, आपको ये पता है एनालोगस ऑर्गन जैसे ही आप बोलते हो, चलो एनालोगस अगर नहीं भी याद है कोई बात नहीं, आप तो क्वेश्चन के हिसाब से चले जाओ। कन्वर्जेंट इवोल्यूशन, चीजें कन्वर्ज होते हुए दिखेगी यूं, ठीक है, ऐसे कन्वर्जेंट इवोल्यूशन यू बनता है। इसका मतलब कैसे ऑर्गन होने चाहिए, जो डिफरेंट ऑर्गन्स हो, अनरिलेटेड ग्रुप ऑफ एनिमल्स में हो। जैसे आपने एग्जाम्पल पढ़ा होगा wings of insects and birds. हम कहते हैं भैया कहां तो इंसेक्ट्स, इंसेक्ट्स है इनवर्टिब्रेट, और कहां बर्ड्स, ये है हायर वर्टिब्रेट्स, लेकिन दोनों में विंग्स प्रेजेंट होते हैं। बर्ड्स में जो विंग्स है they are supported by humerus, radial, carpal, metacarpal, phalanges, मतलब फोरलिम्ब का मॉडिफिकेशन है।
जबकि इंसेक्ट्स में जो विंग्स है वो क्यूटिकुलर स्ट्रक्चर है। तो अनरिलेटेड स्ट्रक्चर है, बट दोनों के दोनों को विंग्स कह रहे हैं बिकॉज दोनों का हैबिटेट सेम है, एरियल हैबिटेट है, तो दोनों के दोनों अडेप्ट हो गए एरियल हैबिटेट के अकॉर्डिंग। तो development of similar kind of adaptation, similar functioning organ in unrelated group of animals, that is called convergent evolution. और ऐसे ऑर्गन्स को जो different organ same function perform करने के लिए स्पेशलाइज्ड हो जाए, unrelated organ, similar organ which get specialized to perform same function due to same habitat or need, that kind of organs are called analogous organ. Revolution को कहते हैं कन्वर्जेंट इवोल्यूशन। ठीक है बच्चे, तो भिन्न एनिमल्स में या भिन्न संरचनाएं अगर समान कार्य करने के लिए अनुकूलित हो जाए तो ऐसे ऑर्गन एनालोगस ऑर्गन है और ये कन्वर्जेंट इवोल्यूशन होगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन 183 क्वेश्चन आप देखिएगा, match the column and choose the correct option. ये पूरे चैप्टर में जितने साइंटिस्ट हैं उनका कंट्रीब्यूशन है वो आपसे चेक करवाएगा। ये क्वेश्चन देखिएगा, ओपरिन इंग्लैंड, ठीक है, life came from non living inorganic molecules. याद करो ओपरिन हेल्डेन ने क्लेम किया था कि भाई पहला जीव कैसे बना, कहां से आया, तो ओपरिन इंग्लैंड के रहने वाले हैं, ठीक है भैया, लेकिन उन्होंने कहा था ओपरिन एंड हेल्डेन ने कि life could have come from a combination of non living organic molecules in sea water on primitive earth when atmosphere was reducing. याद आ रहा होगा कुछ बच्चों को, मतलब यहां तक तो बात ठीक है कि life come from non living, लेकिन इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल लिखा है, ये ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स की बात थी यहां पर, ठीक है, तो ये रॉन्ग है। कभी भी ऑप्शन में इधर मार्क मत कीजिएगा, राइट रॉन्ग कुछ भी देख रहे हैं ना आप, तो उसको मार्क इधर कीजिए कि भैया ये रॉन्ग है, इधर तो जो आंसर होगा वो मार्क करना है, ये ध्यान रखना हमेशा। तो जीवन निर्जीव अकार्बनिक अणुओं से आता है, ये वाली बात गलत होगी। चलो आगे बढ़ो। ए आर वोलेस, डार्विन और ए आर वोलेस दोनों बाय प्रोफेशन नेचुरलिस्ट थे, प्राकृतिक विद थे, दोनों ने नेचर को स्टडी किया और दोनों को का कंक्लूजन्स बहुत कुछ सेम टाइम के विजिट से उनकी और सेम टाइप के कंक्लूजन भी उनके थे। नेचुरल सिलेक्शन का कॉन्सेप्ट, सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट का कॉन्सेप्ट दुनिया को उन्होंने दिया, प्राकृतिक वरण का सिद्धांत बताया, ठीक है। तो ए आर वोलेस के बारे में यहाँ लिखा है कि passing of acquired characters to succeeding generation, उपार्जित लक्षणों का अगली पीढ़ी में जाना, उपार्जित लक्षणों की वंशानुगति। अगर आपको याद आ रहा होगा तो भाई साहब डार्विन और वोलेस ने तो नेचुरल सिलेक्शन का कॉन्सेप्ट दिया था। ये कॉन्सेप्ट किसका है? ये कॉन्सेप्ट है लेमार्क का, लेमार्क का कॉन्सेप्ट है, इस इनका नहीं है, ए आर वॉलेस का नहीं है, ये भी गलत बात हो गई। मिलर, मिलर अमेरिकन साइंटिस्ट थे और याद करो ओपरिन हेल्डेन ने जो केमिकल इवोल्यूशन थ्योरी दी थी उस थ्योरी का एक्सपेरिमेंटल एविडेंस किसने दिया? मिलर ने। मिलर ने एपरेटस के लेवल पर, सॉरी लेबोरेटरी स्केल पर एपरेटस में वही प्रिमिटिव गैसेस ली, मीथेन, अमोनिया, हाइड्रोजन, साथ में वाटर वेपर, 800 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर दिया तो पता चला एपरेटस में अमाइनो एसिड्स वगैरह बन गए। तो उन मॉलिक्यूल्स के रिएक्शन से सिंपल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स का फॉर्मेशन, ये बहुत बड़ा एविडेंस था, ठीक है, किसके लिए? ओपरिन हेल्डेन थ्योरी के लिए, केमिकल इवोल्यूशन थ्योरी के लिए। तो experimental explanation of chemical evolution, ठीक है, अमेरिकन साइंटिस्ट है मिलर ने दिया, बिल्कुल बढ़िया है, लेकिन एक बार के लिए इसको टिक करके छोड़ दीजिए।
एक बार फोर्थ ऑप्शन जब तक नहीं पढ़ेंगे तब तक आप आंसर नहीं करेंगे। तो रासायनिक विकास का प्रायोगिक प्रमाण दिया मिलर ने दिया, अमेरिका के रहने वाले थे, सब बातें बढ़िया है, ठीक है। आगे बढ़िए, थॉमस <clears throat> माल्थस, पॉपुलेशंस पर उन्होंने काम, काफी काम किया, थॉमस माल्थस ने सुना होगा। यहां लिखा हुआ है large differences arising suddenly in a population. पता है किसका कहना था? Large differences arising suddenly in a population, ये म्यूटेशन का कॉन्सेप्ट है भाई। किसने दिया ये कॉन्सेप्ट बताना? ये कॉन्सेप्ट दिया किसने? <clears throat> ह्यूगो डिव्रिज ने। ह्यूगो डिव्रिज ने कहना था कि large mutations, single step large mutations होते हैं जो एक जनरेशन में न्यू स्पीसीज क्रिएट कर देते हैं, ठीक है, वो इवोल्यूशन के लिए रेस्पॉन्सिबल है, उनको सॉल्टेशन वर्ड दिया था, ठीक है बच्चे। तो कुल मिला के क्या समझना है, ये भी रॉन्ग है, तो तीन रॉन्ग है, इसमें आंसर आपका थर्ड हो जाएगा। Next, Given below is the family tree of reptiles and their living modern day counterpart organism like crocodile, birds. In this tree, some counterparts are indicated as A, B, C and you have to select the option which is true for them. तो कौन सा ठीक है A, B, C के बारे में देखो इधर। तो ये सरीसृपों का एक वंश वृक्ष दिया हुआ है, इसमें A देखिएगा, यहाँ मार्क है A, ये मार्क है B और ये मार्क है C। इन तीनों एनिमल्स को आप पहचानिए। ए अगर आपको याद आ रहा होगा तो one of the largest herbivores dinosaurs है, लंबी नेक वाला, जितनी लंबी नेक उतनी लंबी टेल। कौन है? ब्रोंटोसोर्स ब्रैकियोसोर्स, एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है इसको ब्रैकियोसोर्स, ठीक है, ब्रैकियोसोर्स दे रखा है, ब्रोंटो नहीं दे रखा। तो ए में ब्रैकियो ढूंढोगे तो वैसे ए में एक ही में ब्रैकियो है, फिर भी हम अभी ऑप्शन नहीं करेंगे, इस पे संभावना ज्यादा है, बाकी देखते रहिए, ठीक है। थोड़ा बहुत कंफ्यूजन बच्चों को एक आधा ऑप्शन में हो जाता तो चार ऑप्शन पहले देखे। बी कौन है? ये फ्लाइंग रेप्टाइल, ठीक है, हाँ जी, ये टेरोनोडोन, क्या नाम है इसका? टेरोनोडोन, जो पटेगिया की हेल्प से फ्लाई करता था, टेरोनोडोन। तो बी है टेरोनोडोन। सी कौन है? सी देखिएगा तो ध्यान से, थ्री हॉर्न वाला राइनो, ठीक है, थ्री हॉर्न वाला डायनासोर्स जो कैसा दिखता था? राइनो के जैसा दिखता था, राइनो लाइक डायनासोर्स। कौन है ये? ट्राइसेराटॉप्स, क्या नाम है इसका? ट्राइसेराटॉप्स। देखो और कहीं कोई मैच बैठ नहीं रहा, इसमें आपका आंसर जो होगा सेकंड होगा। इंफॉर्मेटिव क्वेश्चन है, कम आते हैं लेकिन बिल्कुल आ सकते हैं, ठीक है, बिल्कुल आ सकते हैं। एनसीईआरटी का क्वेश्चन कोई भी छोड़ना नहीं है, एनसीईआरटी बेस्ड कंटेंट नहीं छोड़ना है, ठीक है। चलिए बच्चे, थैंक यू।